चैप्टर शिक्स जिसका नाम है ट्राइंगल ए अन जी अल ई इसे बोलते हैं तिर्भूज देखो तिर्भूज होता क्या है जी हनमान परसाद अगरहरी जी गुड मानिंग बच्चा अंकिता सिंग गुड मानिंग प्रियंका मिस्रा जी गुड मानिंग अब बात आती है कि तिर्भूज किसे कहते हैं तिर्भूज किसे कहते हैं देखिए आपने अकसर देखा होगा ऐसे कोई एक आकरती देखे हो जिसको तिर्भूज कहते हैं इसकी definition क्या होती परिभास होती आप ध्यान से सुन लो तीन भूजाओं से गिरी हुई और बंद आकरती तिरभूज कहलाती है क्या होता है तीन भूजाओं से गिरी हुई बंद आकरती तिरभूज कहलाती है जैसे इसमें पी क्यू एक भूजा है क्यू आर दूसरी भूजा है और पी आर तीसरी बुजा है नोट करते हैं चलो फटा फटा समझ गए ना तिर्बुज किसे कहते हैं बच्चा तीन बुजाओं से गिरी हुई बंद आकरती तिर्बुज कहलाती है इसके बाद इसमें हम लोग दो चीज पढ़ते हैं एक पढ़ते हैं सरवांगसम तो देखो यह कौन सी मुसीबत है बैया सरवांगसम और समरूप एक नया नाम है द्यान दो पहले जैसे मैंने कहा कि तिर्बुज किसे कहते हैं तीन बुजाओं से गिरी हुई बंद आकरती तिर्बुज कहलाती है सरवांगसम समरूप बहुत ही प्रेक्टिकली मैं आपको दिखाऊंगा बिल्कुल आप टेंसन मत लेना जैसे अगर मैंने दो तिर्बुज बनाया ए बीसी और बच्चा मैं एक तिर्बुज और यहां पर अगर बना दूं आप जड़ा गौर्द करना हां यहां पर मैं बना दूं देखो ध्यान दो समझो यह भी एक तिर्बुज है वो भी एक तिर्बुज है इसके नाम करण ऐसे हैं A B C देखो यदि A B भुजा P Q के बराबर है क्या है A B P Q के बराबर है Q R भुजा A C के बराबर है देखते जाओ ठीक है अरे इससे भी बोल सकते है A C Q R के बराबर है वो तो वही बात हुई या फिर B C भुजा Q R के बराबर है B C किस के बराबर है Q R के बराबर है इसको पी आर लिखना था थोड़ा से हाँ पर मिश्टेक है आप इससे सही करो पहले A C बराबर P R ठीक है मतलब ये भुजा A C वाली इसके बराबर है देखो तब ये दोनों तिरभूज क्या होंगे सरवांग सम होंगे मतलब आपने क्या समझा है कि जब तो कोई दो तिरभूज जिनकी आकरति और आकार आपस ने बराबर हो सेप एंड साइज दोनों इक्वलophile हो वो कंग्रियंस कहा लाते हैं सरवांग सम कहा ठीक है इने क्या बोलते है इंगली समें इने क्या बोलते है अधिय्मेट्री भोलते है सेमेट्री ऐसे होती स्पेलिंग आप देख ले ना स्पेलिंग मुझे कुछ गडबड लग रही है क्योंकि मैं हिंधी में पढ़ाता हूं अकसर इंग्लिस में नहीं लेकिन आपको बता देता हूं क्योंकि आप लोगों को समझ में जाता आता है symmetry ठीक है ओके यह क्या हो गया symmetry and congruence सब इस्कूल जा रहे हैं मुझे पता है दो पार दो बज़े भी कलास चलेगी आप लोग दो बज़े से आजाना कोई बात नहीं बच्चा तो यह समरूप और सरवांग समझो पहले अच्छे से जिनको जाना है ठीक है जाओ आप लोग जब स्कूल से आओगे तब भी पढ़ सकते हो चैनल सब्सक्राइब करके रखो बैल आइकन आन करके रखना घंटी की बटन दबा के जरूर याद रखना आपको नोटिफिकेशन जाएगा यूट्यूब से जब आना नोटिफिकेशन में जाके खोच के देख लेना क्लास को क्लास तो रहेगी ना चलो तो अब हम एक-एक आपको डिफाइन करेंगे जी बिल्कुल अनू पियादो जी आपका कमेंटार आ रहा है कोई बात नहीं सीवानी परजापती आरा स देखो जैसे मैंने दो तिर्भूज लिया है मैंने नाइंत वालों में भी यह पढ़ाया था अगर आपका अच्छा नहों वाला पढ़ी देखे देखे तो यह मैंने एक तिर्भूज लिया है दोनों तिर्भूज हैं अरे बाई सीधा हो जा यह दोनों क्या एक के आपर करेंगे अभी का दिख रहना ये आपने मतलब यह एक दूसरे को पूरा पूरा धाक ले रहें प्राफवर कहीं दिख रहा है दूसरा वाइट वाला दिखाने ना यह देख को मैंने पर विए नहीं से फैलाँ यह2 कोई भी वश्तु जो इस तरह की होती है कि उनको एक दूसरे के उपर रखने से एक दूसरे को पूरा पूरा कवर कर ले वो काइंगुरियन्स कहलाते है से खतीक जी आरा समझ में ना ये काइंगुरियन्स है हाँ बाकि अगर हम समरूप की बात करें तो बेटा देखो समरूप का मतलब होता है इनके रूप एक समान हो बस क्या हो इनके रूप एक समान हो जैसे देखो पहले प्रेटिकली देख लो इनके रूप एक समान है दोनों गोरे गोरे हैं काला कोई नहीं है दोनों तिरभूच की आकार के हैं लेकिन ये छोटा है बेचारा ये बड़ा है यह क्या है सम रूप है इनके रूप एक समान है लेकिन सरवंग सम नहीं है क्योंकि इनके अंग छोटे बड़े हैं ठीक है जैसे एक और भी आपको किताबी बाद सा पढ़ा दूँ इधर साइड में देखो ध्यान से कोशिस करो समझने की भाई साहब चलो जैसे दो सरकल आपने बना लिया या दो बरित बना बलब बरित जिसे बोलते हैं कुछ भी आप बना लो भाई कुछ भी ये नहीं जरूरी कि आप वही बनाओ कि ٰही है जो तिरभुजी हम आपको सरवंग जो नसे았र सब कुछ पढ़ लो जो भी चीजे होती हैं जैसे देख यह दोनों पर एक जैसे बाई दोनों गोला नुमा है ना तो यह समैट्री है किया है ऐसे तो बोलते हैं सम्रूप को क्या पोलते हैं समेट्री में बोलते हैं समरूप समझो आप हिंदी में समझो समरूप है क्योंकि दोनों के रूप एक जैसे है लेकिन अगर मैं यहां पर एक आयसे तिरभूज बना दूं और मैं आप से पूछूं कि भाईया क्या ये बृत और ये तिरभूज दोनों समरूप है बोलो ये दोनों समरूफ है कुझ बिहारी यादो जी आरा समझ में तो ये दोनों समरूफ नहीं है क्या है ये ये दोनों समरूफ कता ही नहीं है मतलब इन दोनों में गड़वड़ी है ये समरूफ नहीं है लेकिन ये दोनों समरूफ है यह दोनों क्या हैं समरूफ हैं बात समझ में आई ना तो यह सरबांगसम और समरूफ था कान बनाने के लिए हमें बहुत सारी सिस्टम की विवस्था करने पड़ती है ना उसी तरह से हमें क्या करना होता है क्लास कोई भी चैप्टर सुरू करने के पहले उनके जो कंसेप्ट होते हैं हमें उनको सीखना होता है क्योंकि बिना कांसेप्ट के भाईया सवाल नहीं आएगा ना उसी तरह जैसे अगर आपको घर बनाना है तो इंटा सेमेंड मोरंग लोहा लख़ड रखोगे तभी बनेगा ना तो हम क्या करेंगे तिर्भूज तो पढ़ना है उससे जुड़े हुए सवाल एकदम पूरा कांसेप्ट वाला चीज पढ़ेंगे, आप लोग मुझे ये बताओ, आप लोग मुझे ये बताओ, क्या आप इस में से ये सारी चीजे जानते हो की नहीं, जो जो आपके काम की हैं, मैं उनको बताओंगा, जैसे, संगत कौड, संगत कौड सुने हो, एक अंतर कौड, ये चीज़ें आपको आनी चाहिए, ठीक ना, बिल्कुल आनी चाहिए ये, छोटे छोटे बाते हैं, अंतर कौड, वाह कौड, ये कांसेप्ट मैं आपको पढ़ा के, उसके बाद फिर मैं आपको आगे की चीज़ें बताओंगा, ठीक हैं? चले, आगे चले, चलो, ये हो गया, अंतर, एक अंतर, और इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, जो आप पढ़ोगे, जैसे तिरबूज के तीनों कोनों का योगफल, तो सभी जानते हैं, बहुत छोटा सा ये, इसको इंगलिस में क्या बोलते हैं, आप लोग बताओं, और जिनको इसमें से, जिसके बारे में भी पता है, फटा-फट सापके बारे में बता दो, सभी का definition बताओ आप लोग चलो फटा-फट जल्दी करिए आप लोग जल्दी से बताइए उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं ठीक है ये सारी चीजें कलास सेबंथ में तुम लोगों ने देखा होगा अगर पढ़ा है तो भाई है ना चलिए आगे बढ़ें सरबांग समता की सरते तो मैंने पढ़ा दिया था आप लोगों ने पढ़ लिया था इसमें तो कुछ बढ़ा था नहीं और इसमें क्या-क्या पढ़ना था वाई कुछ चीजें मैंने यहां पर आपके लिए रखा था लेकिन आप लोगों ने सायद इसके पहले वाली कलास देखा ही नहीं था करस्पार्णडिंग को संगत कोडhew दिपांसू जी बिलकोल इसकों इसको इंटीर कि इसको इक्स्टीरियर एंगल बोलते हैं सब्सक्राइब बताओ इसमें ये बताओ मुझे चलो इसमें ये बताओ बाई साहब इसका मानलो नाम है बीटा लेकिन तुम लोग टाइप नहीं कर पाऊगे इटा बीटा नहीं टाइप कर पाऊगे नहीं ये इसका कौन का नाम सी है और ये कौन क्या है ए और ये पी है ये क्यू है ये आर ये यह मुझे इसमें से आप लोग काम करो जल्दी से सबीट में अन्ता और वाह कौन बताओ बहुत यहासान है आज सिर्फ का कल से कुश्चन होंगे याद रखना कल से कुश्चन होंगे और यह कलास सुबा चल जाती आठ बजे से आप इसे बाद में चाहे जब देखो चैनल सब्सक्राइब करके और बैल आइकन आन करके रखिए सभी बच्चे बाद में भी देख सकते हो दिवाली बाद हम इस कलास का टाइम चेंज करेंगे जो लोग चाह रहें कि कलास का टाइम बदल दिया जाए दिवाली बाद करेंगे पामराज जी रादे रादे अकील अलीजी बिलकुल मैं आपका कमेंट देख रहा हूं चलो सबी बच्चे बताओ फटाफट बताओ पूरी बात जल्दी लिखो फटाफट और जल्दी से देखो इसके पहले आप लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा था मैं वही सोच रहा हूं कि आपको एक बार फिर से दिखा दूँ क्योंकि कलास सेबंथ में आपने वह चीजें पढ़ा था और वह चीजें आप लोगों के यहां पर भी आनी चाहिए तो इसलिए मैं वही चीजें आपको दिखाने की कोर्सिस करूंगा ठीक है चलो फिर तो हां जो चीजें हैं आपके लिए सीखने वाली वो मैं एक बार फिर से रिवाइज कर रहा हूं ऐसे कहीं पाओगे नहीं दुबारा क्योंकि क्लास में लोग बाते लोग नहीं करवाते हैं अ और यह चोटी बाते नहीं सीक गए तो बड़ी बाते कुछ नहीं आएगी बच्चा ठीक है इसको बोलते करसफांडिंग अल्टरनेट एक्सटीर है ओ इसको इंटीरियर को इक्सटीर है ॉ देखो यह है वाइक ओन है वाइकोंड क्या होता है जब कोई तिर्भूज या फिर कोई चतरूबूज जैसे भी जैसे जो पूरी आकरती एदेखो यह यहां से यहां तक है पी क्योंग उसमें से हलका सा भूजा को आगे बढ़ा दिया गया तब ऐसा जो कौन बनता है फांग है ठीक है जैसे इसमें एक वाइक कोन और भी हो सकता है बताओ एक तिरबुज में कितने वाइकोन हो सकते हैं सोचो कितने हो सकते हैं गेस करो एक यह हो गया है बच्चा अगर तुम चाहो तो इसको भी तो आगे बढ़ा सकते हो इसको भी आगे बढ़ा सकते हो तो कितने वाइकोन होंगे देखो किते हो जाएंगे बहुत सारे हो जाएंगे यार इसमें तो फिर है ना गिन लो जोड लो फिर बताओ मुझे ठीक है आगे चले हाँ चलिए ओके गुड छे हो जाएंगे छे अब इसमें अंदर वाला मत लेना कि यह यह बाइकोन है यह नहीं होगा छे होगा ओनली एक यह यह भुजा आगे बढ़ाने पे यह बस दो इधर वाला मत लेना क्योंकि यह जो है बाइकोन नहीं है यह कुछ नहीं है क्योंकि यह उल्टा बन रहा है यह है यह है ठीक है कितने बाइकोन होंगे छे बिल्कुल बहुत अच्छे नियूटन नियादो वही नियूटन फिर से आगे का तो ये बाईकॉन हो गए अंता कॉन की बाद करें तो जिते भी कॉन इसके अंदर में बने हो अनता कॉन है जैसे ये कॉन जो ए है या अनता कॉन है अगर कोण यहां पर बी लिख दूँ तो यह भी अंता है यहां पर टी लिख दिया थे भी क्या है अंता कोण है यह सभी अंता कोण है इसके बाद बच्चों एक आता है कम्पलीमेंटरी एंगल देखो जो इंपॉर्टेंट कांसेप्ट है मैं सिर्फ उतना ही बता रहा हूँ अर्चना खनवार जी गुड़ मॉनिंग शोफिय सायद गुड़ मॉनिंग सभी को गुड़ मॉनिंग इसके बाद क्या है बच्चा लिखो आप लोग पूर कोण यह सारी चीज़ें अगर आएंगी तो आप चैप्टर 6 के कुष्चन आसानी से करपाऊगे इसके पीछे का जो बच्चे क्लास नहीं देखे हैं उसको देख लें कल वाली क्लास कल में मैंने कांग्रियंट एंड सेमेट्री बताया था और डेफनीशन आफ ट्रेंगल और भी कुछ कंसेप्ट कल मैंने सिखाय थे लाइब होती है लेकिन पीवियार स्टेडी चैनल नंबर तीन पर होती है जिसकी लिंक आप देखो डिस्क्रेप्शन में हो जाएगा या फिर अभी मैंने नाम लिखा था देखा होगा अगला है पूरा कॉड पूरा कॉड जिसको इंगलिस में क्या बोलते हैं बाई कंपली मेंटरी जल्दी से लिखो इसप्ढलिंग क्या होगी कम्पली में डिया रिखते है ना नहीं है ए प्या यहां क्पलीमेंटरी यंगल आप लोगों को पता है क्या है कंपली मेंटरी हंकल गौरो चंडेल जी गुड मॉनिंग उच्चा गुड मॉनिंग चलो देखो कम्प्लिमेंटरी एंगल क्या है वाट इज कम्प्लिमेंटरी एंगल पूरा कोण क्या है देखो जैसे मैंने अगर कहा कि एक कोण का महन किता है पचास डिगरी है यह किसी एक कोण के लिए ही होता है वैसे अपने में पूरा कोण क्या होगा इसका पूरा कोण क्या होगा मतलब यह हदूरा है यह पूरा कब होगा तो इसमें क्या करते हैं? मानलो कि हम A जोड़ दें तो ये पूरक हो जाएगा पूरक कमा 90 होता है ये बात हाँ याद रखना चाहिसा हम कौन बोलो या फिर पूरक कौन भी कह सकते हैं 90 के कौन को पूरक कौन भी कहा जाता है तो यहां से अगर मैं बोलों कि 50 हंस का पूरक क्या होगा बच्चा तो 90 माइनस 50 करोगे तो आपको मिलेगा कौन 40 हंस यानि 50 डिगरी का जो पूरक है कितना है? 40 डिगरी खोल मिला के ये जान लो कि पूरक कौन भी होता है जैसे किसी भी कौन में कोई भी परकार का एंगल हो उसमें हम क्या करें? कितना जोड़ दें कि 90 हो जाए यही तुम लोग को देखना है जैसे मैं एक दूसरा एक जैंपल अगर दूँ ध्यान दो जैसे मैंने कहा कि 30 डिगरी का पूरक कौन क्या होगा चलो सभी बच्चे बताएंगे बिके यादव जी गुड मॉनिंग अंकित अक्की जी बहुत बहुत धन्यवाद सर आपको भी और आनुज परताब सिंग जी बिलकुल मैं आपका कमेंट देख रहा हूँ मिश्टर कल्लू मामा है आप चालो अच्छी बात बताएंगे कनया राम बिकी कुमार एक स्टूडेंट सिर्फ एक ही बार कमेंट करेंगे यह नहीं कि तुम डंडा कर दो एकदम से हां मैंने क्वेश्चन पूछा आप एक बार बतादो बस हो गया इसका यह मतलब थोड़ी कि तुम यह आठ बार करो से बराबर निकालोगे 90-30 बराबर 60 60 हंस आएगा कितना आएगा 60 डिग्री आएगा यह था पूर अकॉर्ड मैं एक बार फिर से याद दिला दूं हम पढ़ रहे हैं कच्छा 10 की गड़े चैप्टर छे लेकिन अभी हम चैप्टर सुरू करने के पहले उसकी तैयारी करवा रहे हैं कि चैप्टर पढ़ोगे तो कैसे चीजें आपको आनी चाहिए पहले से तभी आप पढ़ पाओगे यह तो आपको चैप्टर के कुष्चन नहीं समझ में आएंगे इतना आसान नहीं है ठीक है हमने इस मैं क्या पढ़ा पूरक कोर और एक है सम पूरक कोंड इसी का बड़ा भाई है क्या है संपूर को जानते हो क्या होता है कि सप्लिमेंटरी एंगल वाटिउवेज dryer चलो आप बतखता हं कि सप्लिमेंटरी एंगल क्या है बच्चा क्या यह सप्लिमेंटरी एंगल अगरे बैज में हाँ अनुज परताब तुमको बलाग कर दें का बच्चा है यह चाहते हो ना बलाग कर दें सप्लिमेंटरी की बाद आप क्या पढ़ोगे इससे जूड़ेंगे कुछ एक जामपल पढ़ोगे फिर मैं आपको संगत एकांतर यह सब बताऊंगा उपर वाले ठीक है चलो अब क्या पढ़ोगे सप्लिमेंटरी सप्लिमेंटरी एंगल देखिए जब दो कोण को अगर जोड़ा जाए उनका योगफल 90 हो जाता है तो वह पूरक कहलाता है जिसे कंप्लिमेंटरी बोलते हैं सप्लिमेंटरी में क्या है जब दो कोण को जोड़ा जा जैसे मानलों यह मतलब होता है कि दोनों को जोड़ के 180 आजाए कितना आजा है 180 आजा है तो यह मानलों यह जोड़ा तो 180 होना चाहिए आपको आगया होगा कितना अंसर आएगा यहनी अगर आपसे कोई पूछे कि 60 डिगरी का सप्लिमेंटरी यहनी संपूरक पूरक क्या होगा बच्चा तो 60 डिगरी का संपूरक होगा यह ठीक है मतलब 120 समझ में आया ना कितना होगा 120 बिल्कुल बहुत अच्छे चलो आगे किसी का कोई सवाल इसमें नहीं न अब देखो इसमें कुछ सवाल बनते हैं जो कि तुम लोग को आने चाहिए बहुत ही इंपॉर्टन फैक्ट है वसे तो यह कच्छा साथ का कंसेप्ट है लेकिन कच्छा दस में अगर यह नहीं आएगा तो चैप्टर नहीं आएगा तुम को याद रखना हां देखो ध्यान दो अब बहुत जादा इसको करवाने से मतलब नहीं है फिलहाल नहीं तो मैं सोच रहा था कि इसके आगे भी कुछ करवा देता कि इसके बाद क्या पढ़ोगे असान्य कोण आसन्य कोण तो तुम लोग को बड़ा ही कठीन लगेगा यह एड़ जैसें टैंगल देखो आसन्य कोण देख लो यहां पर मैंने नहीं लिखाना उसको भी मैं लिख दे रहा हूं उसके बाद मैं यह बताऊंगा जो जो मैंने नहीं बता इदर साइड में मैं वह सारी चीज इतना आप देखो ए इसके बाद संगत एक अंतर में भताऊंगा लेकिन उसके पहले आप यह देखो क्या है आशन्य कोण इदर साइड में लिख दू दिख तो रहा ना उदर साइड में भी दू दिख रहा यार इदर देख लो आज़ान कोड दिख रहा ना इधर आज़ान कोड आसण कोड इसको बच्चा इंगलिस में एड्जेसेंट एंगल बोलते हैं क्या होता है कि एड़ेसेंट एंगल वाट इड़ेसेंट एंगल आप लोग बताओ आसन्य कोण क्या होता है देखो ध्यान दो इदर साइड में कि चलो द्यान दो विया क्या नाम था इनका अजय प्रताब सिंग अब तुमको विट्टा मैं पांच मिनट के लिए सुला दिया हुआ ठीक है पांच मिनट तुम आराम करो क्योंकि तुम नाम बुलाने के लिए हो तो भाई नाम तो यहां बुलाना बड़ा गड़वड़ है देखो इदर कि जैसे मैंने एक कोड ऐसे खीचा हां ध्यान दो इदर साइड में और इसमें से एक लाइन ऐसे गई पहले पूरा मतलब समझो मारकर में थोड़ा इंक डाल दूं क्या आलका दिख रहा है वह से सही दिख रहा है न कुछ नदायक टाई और का यह काफी कभी ऐरानी करने पड़ती है चलो थीक है पाच मिनटे के लिए अराम करो किर भीना चलो तो यह ने इसे ध्यान से देखो मानलो यहां पर कोरे बन रहा और यहां पर कोन बी वन रहा है कि दियान से देखो समझने की कोसिस करना हम पढ़ रहें क्या आसन्य कोण एड़ेसंट एंगल ठीक ना बच्चा तो यहां पर एक कामा वी यह आसन्य कोण है क्या यह आसन्य कोण है जिन को इंग्लीज में एडजेसेंट एंगल कहा जाता है क्या कहा जाता है इंग्लीज भी लिक्छ LOOK बाई इंग्लीस तो मुझे चांडा नहीं हाता लेकिन मैं समझा रहा हूँ पहले देखो एड़ेसेंट एड़ेसेंट एंगल ठीक है अब तुम लोग समझोगे कईसे अगर कहीं कुछ और भी गड़बड रहा तो कैसे समझोगे कि आसन ने कौन क्या है कैसे समझोगे देखो इसके लिए चीजें क्या आपको समझनी है common side होना चाहिए and common vertex होना चाहिए समझने की कोशिस करो अगर हम बात करें इस कौन की ये वाले की तो हमें ये वाला कौन बनाने के लिए ये भुजा चाहिए इसका नाम ने लिख दिया चलो पी क्यू इसका आर एंड इसका यस ध्यान से समझे लो नहीं तो कंफ्यूज होगा बाद में कुश्चन एक नहीं आएगा फेल हो जाओगे एक जाम में फिर रोना बास बाकी कुछ नहीं ठीक ना इसलिए ध्यान से समझे लो हमें कौन ए बनाने के लिए कौन कौन से साइड चाहिए पी क्यू चाहिए ना पी क्यू साइड चाहिए और ये क्यू आर चाहिए किसके लिए कौन ए बनाने के लिए भाई कौन ए के लिए हमें यह चाहिए ना пом कोंड बी बनाने के लिए क्या क्या ज़िए द्रैंदो कोंड बनाने तो बच्चा यह क्यू यह कूर बी और यह क्यू आर्वी चाहिए जो लोगा को का समझ में ऑ रहा.. क्या समझ में हाया हमें। हमें कोण ए बनाने के लिए भी क्यू आर चाहिए और कोण भी बनाने के लिए भी क्या चाहिए क्यू आर चाहिए दोनों कोणों के लिए एक बुजा कॉमन है कॉमन को हिंदी में उभय निष्ट बोलते हैं अब जो हिंदी मीडियम वाले गदाय टाइप के कुछ बच्चे हों तो यह बुजा क्या है की बार कामन है ठीक है एक चीज और कामन है वो क्या यह सारे बुजाएं आके इसी कुणना पर मिल रही न बच्चा इसी पर मिल रही न तो दो चीजें कॉमन होना चाहिए यहां पर लिखो कॉमन साइड होना चाहिए साइड मतलब भुजा एक भुजा कॉमन होनी चाहिए आसन्य कोण के लिए यह कंडिसन है याद रखना दूसरा क्या होना चाहिए कॉमन वर्टेक्स ठीक है कॉमन वर्टेक्स मतलब बच्चा कॉमन क्या है यह सीर्स वर्टेक्स को सीर्स बोलते है यह क्या होना चाहिए common होना चाहिए ठीक है कि सज्जन्राजपूर जी गूड मानिंग वच्छा राहुल लगजवहन सी जी बहुत भगधधन्यवाद आपको भी चलिए याद राम याद दू जी गुड मानि समझ में आया आया समझ में आसन्य कोण क्या होता है आसन्य कोण क्या होता है जब कोई दो कोण ऐसे बने हो जिनका सीर्स कौमन हो उसमें एक भुजा भी कौमन हो तब वो आसन्य कोण कहलाते हैं क्या कहलाते हैं आसने कौन कहलाते हैं लेकिन ये आसने कौन कब नहीं होते हैं ये कब आसने कौन नहीं होते हैं वो चीज भी हम तुम लोग को दिखाएंगे बच्चा इधर है साइड में इधर देखो थोड़ा सा कैमरा इधर करता हूं चुकि हमें क्या करना इधर आसने कौन दिखाना है ना यह लो चलो कि अभई साइड हो जाया इधर से अगर कोई कोड़ा ऐसे बना है कि देखो बच्चा ध्यान दो अगर ऐसे बना है एक कोड़े में आग चिपक जाता है उपर से अब तुम ध्यान दो इसका नाम A V C & D है तो मुझे यह बताओ कि कौण पी और क्यूद क्या आशननिक ऑन है जल्दीशे यास या नो इज एगल पींड क्यूद एड़ेसे इंगल इंगल लेक्लिटा गरवण बोलना ऐसे बोलेंगे इज एड़ेसेड बताओ हमने कहा था कि एड़ जैसे इंटेंगल के लिए एक भुजा कामन होने चाहिए तो बच्चा देखो भुजा तो कॉमन है चुकि कॉन क्यू बनाने के लिए भी यह लंबी भुजा चाहिए कॉन पी बनाने के लिए भी यह भुजा चाहिए कॉमन है दूसरा कंडिशन मै एक इधर को चला गया एक इधर को चला गया यह भी एक ही जगह से निकलने चाहिए लेकिन यहां यह कंडीशन नहीं फालो होती है यह यह अफ निकल गए है यह फ निकल गए दोनों इस लिए यह क्या है pq is not adjacent angle यह दोनों आसन्य कौन नहीं है जो concept चैप्टर सीख जाएंगे बच्चा वो कच्छा दस की मैथ का चैप्टर जो 6.1 6.2 6.3 जो भी यह सब कर ले जाएंगे खुद से कर ले जाओगे चुटकियों में जैसे मैंने पहले कहा ना कि घर बनाने के लिए सेमिंड मोरंग लोहा लंखड मिस्तरी लेवर की जरूरत पड़ती है बीना उसके नहीं होता है तो ऐसे क्या करोगे तुम लोग जब तक यह सारी चीजे नहीं सीखोगे तब तक आपको समझ में नहीं आएगा ठीक है तब तक नहीं समझ में आएगा नंबर एक बार और कौन सा नंबर अब वीडियो पीछे करके देखो बच्चा चाहे एक बार देखो चाहे आठ बार देखो ठीक है वीडियो पीछे करके चाहे जित्ता बार देखो चलो जल्दी से इसको बना लो जिनको बनाना है या फिर स्क्रीन सा ले लो बच्चा लो ठीक है कि हो गया ना हाँ इसके बाद अब हम क्या बात करने वाले वह देखना बड़ा ही खतरनाक चीज है मैं आपके लिए यहां से कोज के रखा था यार पता नहीं सब कहां चला जाता है मैं सोच रहा था कि आप लोगों को को इस पेसली दूंगा यह सब बस बाकिया और किसी को नहीं ठीक है हाँ तो बच्चा यहां पर मैं काफी देर से लिखा हूं उसको भी मैं आपको बताई देता हूं चलो ध्यान दो आप लोग जो मैंने लिखा है अल्टरनेट एंगल ना कि इसको मिटा दूं जिनको दुबारा देखना है वीडियो हलका वैक करके देख लो भाई हां आप लोग को पता है कि नहीं पता है कि यह कलास कितना बज़े होती है सबी बच्चे बताओ जल्दी से चलो अहेडिंग भी डालो साथ साथ में अल्टरनेट एंगल हिंदी मीडियम वाले साथ ही लो कि क्या लिखोगे एक अंतर कोण कि देखो इसमें कुछ अंता होंगे कुछ वाह होंगे ठीक है कि इसमें बहुत सारे कोणा वैसे आपके लिए दिये हैं क्द क्या है है कि हरिद्ग डाल दिये क्या एक अंतर कोण के बाद हम लोगपढ़ेंगे संगत कोण आसन तकोण में लोगों ने पढ़ लिया है इसको एडेसेंट इंगल बोलते इंगलिस में क्या बोलता है एडेसेंट अंगल कि चलो अब centralized our अल्टरनेट एंगल अल्टरनेट एंगल मतलब एक अंतर कोड अब देखो फाइनली एक अंतर कोड क्या होता बच्चा इसके लिए एक जांपल बना लो लंबा सा जैसे माल लो ये रेखा है और ये रेखा ये ये बना लिया ना तुम लोगों ने कि सही दिख रहा ना भाई और इनको एक रेखा ऐसे पतिछेदित कर रही है का कर रहा है इनके उपर फे चड़के चली जा रही है अब देखो आईसी स्थिती में इसमें धेर सारे कोड बनते हैं और इसी में एक अंतर कोड भी बनता है ठीक है क्या होता है इसी में एक अंतर को भी आपका आता है चलो जल्दी देखो मारकर में देख लूँ थोड़ा गडबडा रहा है सुख गया ना मारकर में थोड़ा इंक डालूंगा जिससे कुछ बेहतर चले हाँ सिंगर रंजीत जी सिंगर रंजीत और जो भी और बच्चे जुड़े हैं यह जाने लो भाई यह कलास हर दिन सुभा 8 बज़े होती लेकिन इस चनल पर रेगुलर नहीं होती PBара Study 3.0 चनल पर होतीै कहां उती बच्चा PBRcard리 3.0 चनल पर होती सुभर्ध वजए आप लोगों में से जो उसे अभी suburban नें किया जल्दी से प Hamilton 3.0 सबस्क्राइब करके आजाओ फिर इस जल्दी से आओ सब्सक्राइब करके आजाओ एक मिनट में इस वीडियो पे अरे उपर सर्च कर लो यह नीचे चला जाएगा नीचे प्ले होता रहेगा यह कटेगा नहीं यूटूब का नया फीचर है अगर अपडेट है तो ठीक है नहीं तो मैं लाइस्ट में नंबर दे दूंगा आप कोई गिन पाया कि तब उन साही बारा इसमें अगर तुम लोग यहीं नहीं गिन पाया तो फिर का होगा भाई हुआ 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 है चलो है आप का करेंगे भाई हाँ अब हम इसमें कोण बनाएंगे मालो की यह रेखा इधर साइड से तो में ज्यादा मतलब है नहीं यह फिल लिखी लो चलो यह रेखा मालो यह मैन है और यह रेका का बच्चा इनको लिख लो पी क्यों है और यह बच्ची भी अब है यह सभी क्या इनके नाम है अब देखूए यहां पर बहुत सारे अंगल यह कौन वन हो गया मानले यह कौन टू हो गया क्लियर दिख रहा है ना इसमें कोई जंजड जो ही ना वन टू तो भाई सहाब यह तीन हो जाएंगे और यह वाई सहाब चार हो जाएंगे फिर इसो करम में यहां बढ़ोगे तो 4 बांथ यह 5 होजाएंगे और यह च्छा होजेंगे यह सात जाएंगे यह 8 कि इसके नंबरिंग में कोई जरूरी नहीं कि कौन क्या हो जाएगा आप कुछ भी लिख लो मैं सिर्फ तुम लोग को समझने के लिए बताया हूं कि जिससे मैं बता सकूं कौन क्यों सा कौन है ठीक है हम पढ़ रहें अल्टरनेट एंगल अल्टरनेट एंगल मिन्स एक अंतर क्यों आप देखो ध्यान दो कि द्यान दो अब क्या होने वाला है कि इसमें अगर हम बात करें अल्टरनेट इंग क्यों अद्रेट की तो बाद में पहले आप बात करो इंटीरियर और एक्स्टिरियर की क्या-क्या बात करेंगे हम पहले इसके अन्तरक्त अन्ता कौण धाई चलो रेडियो जल्दी से बताओ सब यह अन्ता कौण कौण से हैं देखो तीन चार पांच यह ना ठीक एक बात ये समझे बच्चा कि चाहे अंत्ह कोण बोलो या अंत्ह एकांतर कोण बोलो इसमें मतलब एक ही होगा ठीक है जो यह condition यहाँ पर है जैसे देखो यहां पर अगर हम बात करें अंता कोंड की या फिर अंता एक अंतर कोंड देखे कभी कभी क्या होता है अंता कोंडों का यूगम देखा जाता है तो यूगम वाले में जो है थोड़ा सा अलग होता है अंता कोंड मतलब जो इसमें अंदर की तरफ बने हैं अंदर ये चारो तरब से घीरा है बोलो घीरा हैना भाई और यह बनायधर से लाइन इसको घेर रही तरो का संदरी ने बनायधरी यह बनायतुश मैं तो आंथा जो एंग्लिष में इंटीरियर एंगर बोलते हैं क्या बोलते हैं इंटीरियर एंगर बोलते हैं बजा तो यह क्या लेकिन एप लिए लेकिन यह एंगल 1, 2 एंड एंगल ये सेबनेट ये क्या है क्या है ये ये वाइकोन है ठीक है अब यहीं अगर हम बात करें अनता एकांतर का यूगमू अनता एकांतर कोण का यूगमू की अगर बात करें बच्चा तो ध्यान दो आप लोग कि यह कच्छा 10 की एंसी आर्टी गड़ी था जिसमें हम चैप्टर नंबर 6 के लिए रेडी कर रहें आपको कि अब द्यान दो क्या-क्या देखना हमें अन्ता एक आंतर कोण का यूगमों देखो यह सभी एक प्रकार से एक आंतर कोण भी है कि नहीं क्या है यह एक आंतर कोण केले मुझे कुछ नहीं होता है उसका एक यूगमों होता है एक जोड़ा होता है तभी तो ना उसका सिस्टम होता ना एक आंतर कोण पराबर होते हैं सुने हो कि नहीं यह होता है ना लिखो एक आंतर अंता कोण एक आंतर अंता कोण इसको इंग्लिस मीडियम वाले लिखेंगे क्या लिखेंगे Alternate Interior Angle Alternate Interior Angle का जो पेयर होगा बच्चा हो क्या होगा ये तीन है न कौन तीन इसके नीचे वाला नहीं इसके साइड का दूसरे वाला मतलब बीच में जो बार्डर है उस बार्डर के करास वाला ठीक है तो युग में तीन और छे कौन कौन है कौन तीन और कौन छे ठीक है इसी तरह से आपका दूसरा पेयर होगा ये पहला एक की कुम हो गया दूसरा पेयर होगा बच्चा चार और पांच ठीक है ये क्या है समझ में आरा की नहीं तीन और छे चार और पांच तो क्या एक क्या है है बाहर साइड में है ठीक है अब लिखो अगर वाहे एक अंतर वाहे कोड यानि इक्स्टीरियर अल्टरनेट एंगल तो इक्स्टीरियर में अगर पेयर देखेंगे बच्चा तो वन है और वन का एट होगा न ठीक है तो एडिंग डाल दो एक अंतर वाहे कोड कोड एक और कोड आठ ठीक है और दो और साथ एंगल दो एंड एंगल साथ यह क्या है एक अंतर वाहे कोड है बच्चा याद रखना भाई हाँ यद्दू जी तो बहुत धन्यवाद आप जो आ गए आप तो मुख्यमंत्री बन रहे थे बिहार क्यार पढ़ने भी लगे का आजकल हमारे नेता मंत्री लोग पढ़ाई कहां करते हैं पढ़ाई का उनको कामी नहीं लगता है बस लड़ाई जगड़ा करना सिखाओ इ न का यह हो गया समझ गया आप यहनि आपने क्या क्या सीखा ऐकांतर कॉन में अंता यत अंतर वाह इक कांतर अंता के लगत सभी सिखThere भूच में भी yountain पूरा कोण संब पूरा कोण आशन अंत्र को मैंने इंγलिस में भी सब बता दिया है इसको क्या अत संगत कौन को corresponding angle बोलते हैं मैंने इसको भी नहीं बताया corresponding angle का वही चलो आप लोग ट्राई करके मुझे बताओ 6.1 या फिर प्रश्णावली 6.1 कह रहा कि कोष्ठक में दिये सब्दों में से सही सब्द का परियोग करते हुए रिक तस्थानों की पूर्ति कीजिए आप देखो कोष्ठक में जो सब्द दिये गए उनको सही सब्द यहां लिखना ठीक है नहीं तो मैं सिर्फ सब्दों में उनको लिखता हूँ आप लोग उसमें से चिर्ना लगा लेना देखो सर्बांगसम या समरूप ऐसा दिया गया है क्या दिया है सर्बांगसम या समरूप अब पहले आप सवाल सुनना और फिर आप डिसाइड करना कि सर्बांगसम या समरूप में से क्या भरोगे ध्यान से सुनों क्या कहता है के रहा कि सभी बृत कि मैं लिख देता हूं क्या होते हैं बताओ सर्भांगसम यह सम्रूप बताइए भाई चलो फटफट एक्सरसाइज 6.1 है बच्चा यह आपका कच्छा 10 की एंसी आर्टी गडित है प्रस्ना वाली छेदा समलो एक जिनके पा तो वही है सिर्फ सवाल आगे पीचह होगा कांसेप्ट सीक लोगठ ठीक है कांसेप्ट सीक लो कि 20 बहुत बड़ा अंतर नहीं होता है पहला कह रहा है कि सभी ब्रित है हगभी अपयडा होते हैं अब इसमें से भर्णा कि सभी व्रिट्य क्या होते हैं हरुमान परसाथ तुम तो सुबा 8 बज़े भी चूल जाते हो नो बज़े क्या होते हैं देखो भाई यह सरकल जो है यह छोटा सा भी होता है बड़ा सा भी होता है और एकदम छोटा भी होता है तो क्या सभी बृत देखो यहां कोई दो दिया नहीं है है हैं मतलब सभी वरित्थ कि बारे में बोल रहा है आल सरकल क्या होते है समेट्री या केंग्रेंस है तो अगर हम सभी वरित्थ की बात करेंगे िएक समान रूप के 하는데 क्या नहीं है क्योंग अगर आप अगर देखोगे इनका अगर केंद्र आप होगे तो देखो जादा कम है है ना जादा कम इनकी परिदी और केंद्र क्या है सब जादा जादा है सब अलग अलग चलिए ठीक है तो आप देखो क्या होता है यह समझ गे बृत की साइज हो सकती है चोटा हो जाता है बड़ा हो जाता है तो सभी वृत्ति की बात करेंगे तो सर्वांसम नहीं होंगे समरूप होंगे ठीक है चलिए अब ध्यान से सुनो इसमें आपका कैसा ही होगा बच्चा समरूप यानि आल सरकल क्या हो सकते हैं समरूप हो सकते हैं समरूप का मतलब एक जैसी बनावट है जो तक ये दोनों समरूप नहीं है क्योंकि इसका आकार अलगत तरह से इसका रूप अलग है इसका रूप अलग है तो य दोनों समरूप नहीं धिक इतना clear ना वां देखो बेर दीपक जी जो भी स्कूल जा रहे है वह बच्चे क्या करेंगे क्लास से लोड के आएंगे तो देख सकते हैं ठीक है जब भी लोड के आएंगे तब वो पढ़ सकते हैं वीडियो चैनल पे एवलिवल रहेगा ठीक है चलो तो यह इसका राइट आंसर होगा समरूप यह गलत है यह आपका फिलिंदे बलेंग्स का पहला हो गया ध्यान से समझ हो कि सब समझ में आएगा जो बच्चे कच्छा दस में नहीं है वो भी अगर क्लास को पूरा देखेंगे तो उनको मैस्मेटिक्स के बहुत सारे कंसेप्ट आएंगे समझ में देखो अब इसका हम दूसरा पार्ट पे चलते हैं सिकेंड पार्ट आप ध्यान से देखो सिकें आठ बजर अपने हैं आट बजर म hedge mid essence क्यारा कि Philippe समरूफ होते हैं अब ध्यान से सुनोर्ध ये अलग है तो समय रूप होते हैं खेल आवा इसमें जो आपसन हे आपको कौन-कौन है ध्यान से सुनो हैं बहुत ही द्यान से सुंओ कियरा कि सभी फिद्धック तिर्बूज सम्रूप होते हैं ALL since में हैं ऐसर्म्दूबाहू और सम्भावू डे fridge क्या क्या है कIs에 इसमें पुआ अप्सान है सम्दूबा needle सम्झवाह मतलब जनते हो जिसके दो बूजाएं बराबर होती है और एक है सम्भाहू आप लोग इसमें से बताओ कौन सा सही होगा देखो पहले सम्झो मतलब यहाँ पर बात सभी की कर रहा है आल की किसी एक की तो अलग से कर नहीं रहा है नारायन दुबेजी देख रहा हूं समरूप कैसे होंगे देखो यह है सम्दुवाहू इसको देख लो भाई यह दोनों बराबर है यह सम्दुवाहू है और मालो मैंने एक सम्दुवाहू और बना दिया यह भी क्या है सम्दुवाहू है मतलब समझो दोनों सम्दुवाहू तिरभूज है एक छोटा एक बड़ ना बच्चाई से बनेगा ना ऐसे बनेगा इनकी सभी साइड आपस में एक कॉल होंगी तो हमें मिलेगा क्या अगर यह सब कुछ बराबर है तो यह संभाव हो गया सिंपल सी बात है यह संभाव तिरबूज हो गया ना तो संभाव कैसे होगा संभाव मतलब एक समान रूप का हो उनकी भुझाएं अलग हो अलग अलग हो एक जैसी नहेओ में अगर सभी एक जैसी नहीं तब chip हो जायाऊ गर जाएगा तो इस में क्या होगा सभी सम्दूइबाहु तिर्भूज क्योंकि सम्दूइबाहु में बड़ा तिर्भूज भी हो सकता है छोटा भी हो सकता है ठीक है हां चलो तो बच्चा ये बात आप लोग के किलियर है चलिए अब ध्यान दीजिए हां एक बात आपको और बताने वाले हैं कि आप अगले से हो जाए भूनेश कुमार आरा समझ में अक्की जी अंकित अक्की आपको भी आ रहा है न बच्चा चलो इसमें का तीसरा पार्ट देखो थार्ड पार्ट क्या कह रहा है कि इसमें आपका सम्दूइबाहु सही गलत है कच्छा दस की अंसी आर्टी गडित आप अब देखो अगला का कह रहा है अगला तो इसमें लगबग हो गया सायद हाँ इसमें और कोई नहीं ना कि कुश्चन नंबर सीकेंड आ गया पहले के सारे पार्ट हो चुके हैं मैंने तीन बता दिये वैसे ही तीन बता दिये ना का इस अब सभी तिर पुज और सभी वर्ग कि सभी बित अच्षा वर्ग मैंने नहीं बताया क्या ओ वर्ग वाला थीक है एक और है लिखो कि आद पते हैं हो कहरा कि सभी वर्ग वर्ग मतलब होता स्क्वायर यह क्या होते हैं ध्यान से देखो सभी वर्ग होते हैं क्या होते हैं होते हैं यह सम रूप है यह सरवांगसम है सरवांगसम तो देखो दुनिया में जितने भी स्क्वायर हैं वो क्या होंगे आप लोग बताओ देखो कोई अभी उत्तर दिया है भूनेश जी बिल्कुल ठीक है बहुत अच्छी बात है अंकी तक की आपका भी सही है देखो बच्चा सभी वर्ग मतलब आली स्क्वायर की ब यह भी मैंने एक स्क्वायर बनाया यह दोनों तो लगब बराबर लग रहें लेकिन मैंने एक स्क्वायर और भी बनाया यह और बड़ा है एक स्क्वायर मैंने इतना छोटा से बना देना उनका हुआ बना दिया अब यह सा तो अलग अलग है ना लेकिन इनकी जो रूप है इनकी सकल एक जैसी है, है ना एक जैसी सकल, अब जैसे अगर कोई इसमें से ऐसे होता, तो इनकी सकल अलग हो जाती, ऐसे तो कोई है नहीं, नहीं है ना, भाई, ऐसे तो कोई नहीं है ना, और इसमें से सब एक जैसे हैं, कोई ऐसे भी नहीं है, अगर ऐसे नहीं है, तो यह cm میں 3 cm है यह 3 री यह 3 है तो इसका जो सरवांगसम होगा भायाfed उसकी भी सारी बुझाै तीन होनी चाहिए अब कहो कि यह सरे न या इसके बुझा 3 हो गी का बता ऑज कि तीन होगी buy 3 इंहेर इ moc hm छोटा साइस की तीन है तीन थोड़ी होगी यह जादा है तो सरवांगसम सर्वांगसम में बराबर होना चाहिए यह पांच-पांच है तो यह बराबर नहीं है इनकी बुझाएं पांच है इनकी तीन है कभी भी यह सर्वांगसम नहीं है सर्वांगसम का मतलब पहले मनें आपको बताया था कि एकजामपल फिर से देख लो जैसे दो डिबी है तो यह दोनों सरवांग सम हैं सरवांग सम का मतलब इनका आकरती भी एक जैसे हो और इनका आकार भी जैसे हो यह देखो दोनों बराबर है यह सरवांग सम है लेकिन छोटा पैक दिखा दूँ यह यह सम रूप है इनका रूप एक समान है लेकिन इनका जो आप देखो के हाइट मुट यह सब अलग अलग है भी कि अधिया इसमेट्री है यह सम रूप है सरवांग सम नहीं है इनका रूप एक जैसा है लिकिन अगर मैं कुछ इसमीह सरवांग सम नहीं सरवांगसम है क्योंकि ये कुछ अलग तरह कातीर गाओं ये मीर गाओं जैसे घोड़ा के साथे बकरी की तुलना करो तो क्या होगा गोड़ा के साथे बकरी की तुलना करोगे तो नो सरवांगसम होगा नो समरूप होगा लेकिन अगर घोड़ा के साथे आप गदाहा की तुल कभीおお क्या होते है समुरूप होतेorden लेकिन सरवांग्सम नहीं होते हैं जिनके पास मनोहर प्रकासन की बुक है या फिर कोई और है इसले बस एक ही है उनके में ये सारा कुईस्चन है बस अंतर ये है कि इसमें हम उनको 6.1 में पढ़ा रहे हैं NCRT में हो सकता उनके में ये 6A या 6B या 6C में होगा आगे पीछे होगा और NCRT में 6.1, 6.2 इस तरह से ये मैने इसी किताबे होती हैं उनमें 6A, 6B, 6C, S,A, B, C में एकसरसाइजों को बांटते हैं दूसरी बात जो अन्य किताबे होती हैं उनमें कुछ एक्स्ट्रा कुईस्चन भी दिये होते हैं जिससे आप अभ्यास कर सकें NCRT में अगर 5 कुईस्चन है तो उसमें 15 कुईस्चन होता है ठीक है कुईस्चन जादा होते हैं यहीं अंतर होता NCRT और सामाने बुकों में बाकी पैटर्न वहीं देंगे ऐसी बात नहीं कि अगर NCRT में 6 चैप्टर तिरभूज है तो वो लोग तिरभूज नहीं उसमें पराइकता दे देंगे नहीं चैप्टर वही होंगे चैप् चैप्टर तो उसमें हिंदी देंगे नहीं उसमें भी रहेगा चैप्टर भी रहेगा सब होई रहेगा केवल सवाल आगे पीछे रहता है बस बाकी सब होई रहता है चलो दूसरा कुश्चन कह रहा है निमनलिखित यूगमों के दो भिन भिन उदाहरन दीजिए ठीक है कु कुश्चन के डिल कलन दिख रहा है किनि मनलिखित यूगमों मतलब होता है जोड़ा और दो भीण भिन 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 मतलब अलग अलग ठीक है भिन भिन मतलब अलग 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 और उदाहरन दीजिए देखो बच्चा क्या करना है युग्म कौन से हैं पहला है सम्रूप आकृतियां पहला है कहरा कि सम्रूप आकृतियां समरूप आकृतियां इसके दो अलग अलग उधारण बताओ और वे आकृतियां जो समरूप नहीं है इसके भी दो अलग अलग उधारण बताईए अब आप लोग क्या करोगे सोचोगे चलो ऐसी आकृतियां जो समरूप नहीं है यानि जो सम रूप नहीं है क्या करना इनके अलग अलग उतारण बताने है एक्सरसाइज 6.1 कच्छा 10 की एंसी एर ठीकर इताब देख रहे है निम्न युगमों के भिन भिन एक्जामपल दीजिए एसी बेसी बोर्ड में ऐसे लिखा होगा गिब दाइक जामपल आफ फालूइंग पेयर ऐसे कुछ लिखा होगा इंगलीस में वह बाकी सवाल ही होगी यहां पर लिखा होगा फिगर इजनाट सेमेट्री फिगर इस सेमेट्री ऐसे दिया होगा चलो देखो जो आकरतिया सम रूप हैं उनके अलग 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 समरूप में सबसे बड़ा इंसान लिख सकते हो आप सबसे बड़ा तरीका समरूप हमारी कच्छा के बच्चे हमारी कच्छा के लड़के लिखो बच्चे नहीं क्योंकि लड़किया समरूप नहीं होती लड़कों के थोड़ा बहुत अंतर हो जाता है ना तो यह क्या है आपके दोस्त के भी दो ही आखोगी एक ही नाख होगा एक ही मुह होगा दो ही हाथ पैर होंगे सिर में बाल भी होगा हो सकता ना हो किसी के लेकिन बच्चों के रहता अकसर हां आख के ऊपर बाल भी होगा जिसे बरावन बोलते हैं भाओं यह भी होगा कान भी होगा मतलब सब कुछ एक जैसे है ना लेकिन एक चीज नहीं होगा कि वो आपके बरावर नहीं होगा जैसे लंबाई में हो सकता है वो छोटा हो या हो सकता है वो बड़ा हो यह हो सकता है ना समझ रहे हो ना तो यह पहला एक्जम्पल है कि हमारी कख्छा के सभी लड़के क्या हैं समरूफ है क्योंकि वो लंबाई में तो छोटे बड़े हो सकते हैं माल लिजे उसकी अंगुली जो है ये पांच सेंटीमीटर है हमारी तीने सेंटीमीटर है तो ये आपकी अंगुली छोटी बड़ी हो जाएगी लेकिन ये नहीं होगा कि आपके हाथ में पांच अंगलिया है तो उसके में दूइये होंगी ऐसे तो नहीं होगा पांच उसके भी होगी यानि सब कुछ एक जैसे होगा सिर्फ बराबर नहीं होगा तो इसको क्या बोलेंगे समरूफ बोलेंगे क्शा में वह अब आपको दिखाया था फिर से देख लो हमारे पास यही है यह कति-ए शंजरूפ हैं कि क्योंकि ये एक्ष़ दिख रही इंद क ही जैसे दिख रही न भाई डाकन वैसे काला भी ए बनावट भी वैसे हैं क्या है संजरूफ यह क्या है समरूफ है लेकिन अगर यह दोनों सब चीज में बराबर हो जाएं तो क्या है यह सरवांगसम है यह सरवांगसम है क्योंकि इनका सब कुछ बराबर है ना पलो चाये डोरी सूथ से सब बराबर है ठीक है तो यह होता है दो एक्जाम्पल देने को बोल रहा था तो दो एक्जाम्पल में आप एक और लिख सकते हो क्या लिखोगे कोई बताए आप लोग बताए दूसरा एक्जाम्पल क्या हो सकता है समरूप आकरितिया हमारी कच्छा के लड़के जो है यह ठीक है समरूप आकरितिया में आप और क्या लिखोगे सोच की बताओ जल्दी से चलो बताओ जल्दी से बताओ मोहन और उसके मित्र का यह भी लिख सकते हो मोहन और उसके मित्र का गेंद करा है चलो शासर से गैंद भी समरूप होते हैं हां इसे ध्या कंत एक व에서 भी देखेंग कंड़े हो कि नहीं देखें हो न कहिंगे मिर्ण क्षा की बड़ककों का nossa बनाए लड़कों का छीतर बनाइज इसे देखो यह क्या क्या मित्र है देखो थीक न सिंत्ल मां अब देखो यह आपका मित्र भी कई से होगा यह भी ऐसे मूँ बनाया होगा कि बहुत अच्छा बन गया यार कि यह क्या है समरूफ है अब लेकिन इसी साथ एक जानवर बना दो मान लो कोई भी तो क्या होगा वह समरूफ होगा नहीं होगा ना ऐसे ही चित्र बनता है ठीक है समझ गेना आप लोग चलो आ देखो गेंद गेंद हमेशा गोल गोल होती है देखे ओना बॉल चाहे जो भी चाहे जो भी मतलब गेंद हो वो क्या होगी बाई गोल ही होगी चाहे माहेंगी होगी सस्ती होगी पलस्टिक क्या होगा रबड का होगा किसी भी परकार का गेंद होगा लेकिन वो क्या होगा क् गोले होगा ना तो वो क्या है दो एक्जामपल है हाँ अगर आप किताब में ले लो भीया जैसे मैंने दो एक्जामपल यह तो बता दिया आप कुछ लोग बता रहें कि जैसे देखो भूनेश जी की वर्ग और आयत का चित्र बना के बताईए तो बच्चा समरूप आकृतिय ृत्ता में क्या क्या बना होगी सम्रूप आकृतिया में चलो लिखता लो फिर नमबर लिखालो पृत जाम नमबर यह तो चाहले कि समरूप होती है क्या होती है क्या होती है क्योंकि अब बढ़ा भी बना सकते हो बत् associations हीUI तरह से आशा को टका से भी बना सकते हो इतका बड़ा भी आयत बना सकते हो और बड़ा से अवी आयत बना सकते हो हो तो यह क्रितियां क्या होती रूप होती V अगर बात करें ऐसी अकृतियां जो सम्रूप नहीं है तो इसमें एक्जाम पर लिख लो ए नमबर लिखो आयत और कामा बृत आयत कामा बृत यह दोनों क्या सम्रूप नहीं है नहीं यह दोनों क्या सम्रूप नहीं क्योंकि आयत जो हैसे बनेगा बृत गोला बनेगा चलो फिर आगे चले थोड़ा सा भी वफरिंग कर रहा था कुछ बच्चे भाग गया होंगे यार देखो बीच में कभी इंटरनेट की दिक्कत हो जा तो जाना नहीं ठीक है दो राक्तियां लिख लो जैसे मालो लिख लो तिर्भूज तिर्भूज के साथ है में लिख लो वर्ग तिर्भूज और वर्ग कभी क्या होंगे यह दोनों समरूप नहीं होंगे क्योंकि तिर्भूज में तीन बुजाएं होती है वर्ग में चार बुजाएं होती है सब कर दो एक बार फिर से आपको के जाएंगा बैडियो को सबात कर लो कि कर लो собственно सब दिख जाएंगा जो भी दरबार हो रहा हो रहा से यह कलास हर दिन सुबा 8 बज़े से लाइब होती बच्चा लेकिन पीवियर स्टडी चैनल नंबर तीन पे लाइब होती याद रखना इस बात को कहां पे होती है पीवियर स्टडी चैनल नंबर तीन पे यह हर दिन लाइब होती क्लास डेली होती है यह चैनल याद रखना इसको जाके अभी तुरं कर लेना PVR study 3.0 क्या सर्ज करोगे PVR study इस पर हर दिन सुबह आर्ट चलाइब होती है लेकिन जहां देख रहे हैं इस पर हर दिन लाइब नहीं होती है यह है आयत और व्रित व्रित गोला होता है यह समरूप नहीं दोनों अलग अलग है ठीक है तिरभुज ऐसे होता है वर्ग ऐसे होता है यह दोनों आकरतियां क्या है समरूप नहीं है क्योंकि इनके रूप अलग अलग है समझ गए न बच्चा तो यह आपका 6.1 का दो कुश्चन हो गया ठीक है, 6.1 का दो कुश्चन हो गया, तीसरा कुश्चन एक बहुत ही सिंपल बे में दिया है, बच्चा वो क्या कहरा, ध्यान से समझे लो, ये दो कुश्चन हो गया, तीसरा कुश्चन, कहरा, बताईए निमली की चतुर्भुच समरूप है या नहीं है, दो चतुर्भुच दिये गए है, उनको कहरा की बताओ ये समरूप है या नहीं है, अब देखो मैं उन चतुर्भुच को आपके सामने दिखाऊंगा, एक्सरसाइज 6.1 कलाइश 10 की एलसी आरेटी मैथमेटिक्स, आप देख रहे हैं इस समय लाइब सुबह 8 वज़े से पीब्यार स्टड़ी के इलहाबाद चैनल पर, आप चलिए, बच्चा एक आकरती ऐसे दी गई है, लेकिन ये सीधा नहीं है, ये सीधा आठीक है, ध्यां और ऐसे धिया है, ऐसे मतलब जैसे मैं खीच रहा हूं, ऐसे ध्यान दो, देखो दोनों में अंतर समझो, क्यारा क्या इस या नो, बोलो, ये दोनों सम रूफ है, सेमेट्री है, याज या नो, देखो बिल्कुल, भूनेश जी का उतर आ गया, बहुत अच्छी बात है, अंक स्वेता यादो बहुत अच्छे बेरी गुड सभी का सही है अभी अभी कोई एक स्टुडेंट आया है जिनका नाम है विद्यानंद गुपता और जीयो बाटा पीवियार स्टडी भाई ये तुन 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 नामें बदलते रहते हो बच्चा देखो ये समरूप नहीं है क्य इनकी जो भुजाएं देखो ये हलका सा तिर्चा है ये तिर्चा हलका सा ना लेकिन इसकी ऐसा नहीं है इसकी ऐसा नहीं है इसलिए क्या है ये समरूप नहीं है ये समरूप होती अगर ये ट्रेंगल जो है ऐसे होता ये ऐसे होता बहले छोटा होता ये ऐसे होता तो ये समर समान रूप का नहीं है समझ रहो ना एक समार रूप का नहीं है वो सामान रूप नहीं है ठीक है सरबांग सम और ब लग है लेकिन वहसी कि अगर समानले देखा जाए तो सामाने लोग सभी क्या होते समरूफ होते हैं सामान लोग क्या होते हैं समरूफ होते हैं तो उसी तरह से इसमें है करें लुक्षा सोिव है फाहला प yağलते हैं आप लोग पढ़ें ध diapers समानतर है BC के DE समानतर है BC के मतलब पायरलल है फ़र्स्ट में EC और सिकेंड में AD ग्याद कीजिए तो देखो भाई पहले तो दोनों फिगर बनाना है आप सभी बच्चे बना लेंगे मैं भी इधरे साइड बना लेता हूं पहला फिगर मैं इधरे साइड बना सकता हूं यहां जहां तक काफी दूर तक बना सकता ऊठीक है no problem चलो हम से तो पहले हम फिगर बनाएंगे ठीक है क्या करेंगे फिगर बनाएंगे इदर साइड आप लोग बच्चे फिकर बनाओ चलो पहला फिकर ये ऐसा जाता है ये ऐसे हैं ये बड़ा वाला फिकर है बच्चा और ये ऐसे हैं सबी बच्चे जल्दी से फिकर बनाओ फट फट ये एक तिर्बु जैज इसका नाम है एपी C, इसमें BC के समांतर यानि पारल एक लाइन है, इस लाइन का नाम है बच्चा DE, ठीक है, ये पहला फिगर बन गया जो भी कह रहा था, मैंने पहला बना लिया, इसमें देखो और क्या करने को कह रहा है, और इसमें कह रहा है कि जो BD है, ये 7.2 cm है, तो बच्चा इसे लिख ल एई जो है यह 1.8 cm है वहीं इसी जो है वो 5.4 cm है अब ध्यान से देखो हमें करना क्या है यह हमारा अकृति 6.17 का second number figure है और first number मैं इधर साइड नीचे बना लूँगा चुकि मेरे में जगा इधर है येलो येलो मैंने बना लिया पहला एक समकोंड तिरभूज है जिसका नाम है A, B, C B, C के समांतर एक लाइन है इस लाइन का नाम है बच्चा D, E जिनके पास एक किताबे होंगी उनको सब अच्छे से पता होगा ऐसे आपके बुक में दिया है आप देखो क्या करोगे है, सिंपल सा है यार, ये फिगर नमर एक है, क्वेश्चन देखो मैं यहाँ पर चाहे लिख दूँ, क्या निकालना हमें, इधर साइड दिख रहा है न, हल, देखो हमें घ्यात क्या करना है, पहले तो ये चीज आप समझ लो, मैं क्वेश्चन यहाँ लिख देता हूँ, द क्वेश्चन क्या कहता है करा कि आक्रती 6.17 में फाइस्ट और सिकेंड में ठीक है आक्रती 6.17 फाइस्ट और सिकेंड में कि डी इपैरलल बी सी ठीकना बच्चा दिया है ना ये भाई साब ये डी जो है ये बी सी के समानता है दोनों में ऐसे है तो कह रहा है कि फाइस्ट में आए इसी और सिकेंड में सिकेंड में कि पोच रहा है वही एडी ग्याद कीजिए कोई बात नहीं है सिंपल सा है कर लेंगे हम लोग देखो करना क्या है कुश्चन हो गया खत्म इसका काम खत्म हो गया इसको एहीं पर रख दो दो फिकर दिए गये हैं दोनों फिकर में को दी गई है है इसमें की कुछ लंबाई चौडाई दी गई है वो मैंने नहीं लिखा वह मैं लिख देता हूँ दूसरे नमबर फिगर में बच्चा जो एई है वन सेंटीमीटर है वहीं दी जो है 1.5 cm है कि अगर डीवी की बात करें हैं तो यह 3 cm है यह हमें total दिया है चलो आगे बढ़ते हैं देखो question समझने में ही time लगता है इसको हल करने में समय नहीं लगता है सिर्फ question समझने में ज्यादा time लगता है अप लिखो the र्या है इंग्लिस मीडियो मा ले लिखेंगे given क्या दिया बच्चा De Parallel है BC के आपने वो आधार भूद परमिये पढ़ा होगा क्या बोलते हैं उसे आधार भूद परमिये जो कहती है कि यदि किसी तिर्भूज के यदि किसी तिर्भूज के समांतर मतलब ये भाई तिर्भूज है एक इसके समांतर किसी भी मतलब एक भूजा के समांतर अगर कोई एक रेखा खीची जाए तो वो तिर्भूज की अन्य दो भूजाओं को समान अनुपात में विभाजित करती हैं ये क्या है आधार भूद परमिये हैं परमिये यहाप कि किसी तिर्भूज के समांतर एक अन्य रेखा कीची जाए तो वह तिर्भूज के अन्य दो भूजाओं को बराबर अनुपात में विभाजित करती है तो उसके एकार्डिंग आपका हो जाएगा एडी अपान अरे यह पहले वाले फिगर में हमाल कर रहें ठीक है एडी पर बराबर होगा वया एडी अपान डीच के पराबर होगा थीक है अद आपान डीवी आप लिखो अपिर काम उधर साइड वाला हाट एपान फीशाई ठीक है बास अब इस subjects के मान रख कर लोह गया कम खतम हो गया कितना सिंपल थाना ये very simple था ना बच्चा लो AD कमान देखो भाई AD कमान 9.5 दिया है और DV कमान 3 दिया है तो सभी को हम रख देंगे ये 1.5 और ये 3 equal AE वहाँ से अगर देखो तो 1 दिया बच्चा ये EC हमें निकालना है cross multiple करेंगे हम क्या करेंगे तिरचा गुड़ा कर लेंगे cross multiple में हमें मिल जाएगा EC EC का गुड़ा 1.5 में इसका इसमें करोगे मैं थोड़ा विश्टार से बता दे रहा हूँ चुकि आपको समझना है तो 3 का 1 में करोगे बच्चा ऐसे हो जाएगा यहां से EC निकालोगे बाबू तो यह 3 upon 1.5 आएगा चुकि आपको यह भी पता है आपको यह भी पता है वो का पता है कि नीचे वह एक अंक पर दसमलो लगा है EC बराबर नीचे से दसमलो हटाओगे उपर सुनने बढ़ जाएगा यह 15 आजाएगा बराबर दो आजाएगा आप कहे सकते हो EC बराबर दो सेंटीमीटर आएगा क्योंकि सभी मातरक सभी बुजाएं सेंटीमीटर में दी गई है ठीक है इतना सभी को समझ में आ गया यह मैं कमेंट देख रहा हूँ इसका कमेंट आ रहे है जैसा कि अभी जूरे है बच्चे नए नए जुड़े है बउकलो ठीक है बच्चे कोई बात नहीं बहुत अच्छी बात है आप लो काफी मेहनत कर रहे है लिख लो जल्दी से इसक्रीन साट ले लो कुछ जो लिखने में थोड़ा करण साट है वो स्क्रीन सा उड़ें जल्दी से भाय। टेकनो जी तुम भाग जाओ कुछ मत करो बिलकुल ना करो तुम को एथ तुमारी जरूरत भी तु नहीं नहीं यार ठीक है कि कुई यहां इस्टूडेंट की जरूरत है कुझ भी हारी ची समझ में आ रहा ना चालो हो गया ना इतना चालिए अब सिकेंड नमबर फिगर में हम लोग चलेंगे वाई कुझ भी हारी एक ही बार कमेंट करो यार का है कोई दम टंडा कर दि कुईशन नमबर 6 मतलब इसमें दो पार्ड दिया गया है यह पहले फिगर से मैंने कर लिया अब छी फिगर से ठीक है अब सिकेंड फिगर से करेंगे हम लोग चितर नमबर दो से यह चितर नमबरस हो गया फिगर नमबर फाइस हो गया जहां सिमनले का सलुशन मैं Gör कर दिया अब इसमें दूसरे का पूछ रहा है तो दूसरे कभी आप लोग करोंगे इसको मिटा दो इससे कोई मतलब नहीं है यह पहला हो गया अब सिकेंड वाले पे चलो दूसरा वाले पे चलो दूसरा वाला क्या कहता है ध्यान से समझो दूसरे में हमें क्या निकालना है भाई या एडी क्या निकालना बच्चा एडी निकालना बागु दूसरे में क्या निकालना है एडी निकालना है वही परमिये एक समान फिर से क् करेंगे एफलाई करेंगे ठीक है वही पर में क्या करेंगे एफलाई करेंगे ठीक है चलिए अब ध्यान दो आप सभी क्या करना है इधर साइड समझो यहां पर लिखो दिया है यह तो मैंने लिख दिया क्या दिया वही जो उसमें दिया था वही इसमें भी दिया है डी इसमा समांतर विसी यह दिया है अभी आभी माने बताया कि यह किसी तर्पुझ की आधार भुद पर्मिय लगाओ गया जो आप पर्मिय जयानते हो वहीं सिम्मल सीर्फ सी पात मैंने बहुत बर पढ़ा है यह किसी तर्पुझ को यह सिप When कोई अन्य रेखा उस पर किज दीजा है तो वह रेखा कि इसंतिर्भुज की इस दक धुझा प्रमिय कहती है smart किसी तिर भूज के किसी एक बूजा के समांतर को रेखा खीज दी जाए तो वो अन्य दो भूजाओं को बराबर अनुपात में विभाजित करती है क्या करती है बराबर अनुपात में विभाजित करती है ठीक है समझ गया ना सभी बच्चे इसमें कोई जंजट नहीं न तो अ अब क्या करोगे बच्चा इसमें भी वैसे ही कर लोगे लिखो एडी थोड़ा एक कम चल रहा है न हुआ है ठीक है ठीक है लिखो क्या लिखोगे लिखो एडी अपान अरे यह यार जो उसमें करें थे एडी अपान डीबी एडी अपान डीबी एक्वल उधर साइड से एई अपान एएसी चित्र हमने कौन बनाया था फाहले दूसरा यह बनाया था न ठीक है ओके गुड कोई दिक्कत नहीं है एसी लिखो एसी एई अपान एसी है वाई यार कुछ मिश्टेक हो रहा है देखो मैं आपको यहां से क्लियर कर दूँ देखो यह भुजा एडी बटे में डीबी और यह एई बटे में एसी ऐसे होता है यही है अधारबूत परमिये जो भी आप सिख्यो सभी के मान रख दो बस मान आ जाएगा एडी का चलो रख दो फटा फट जो भी है फटा फट सभी के मान रख दो बच्चा चलो ठीक है रख दो एडी का मान वहां क्या दिया है कुछ नहीं दिया है तो एडी ऐसे लिखत होगे डी बी का मान वहां पर आप देखो तो बच्चा कितना दिया है सेबन पॉइंट टू दिया है क्या दिया भाई सेबन पॉइंट टू दिया है सेबन पॉइंट टू दिया है सेबन पॉइंट पे हम में पता है क्रास मल्टिपल करते हैं तो एडी का गुड़ा करेंगे किसमें 5.4 में और 1.8 का गुड़ा 7.2 में करेंगे तो 1.8 इंटू 7.2 ठीक है न विश्टर पंकर जी समझ में आ रहा है गोबिंद अर्पित्र पाठी अमन सभी को आ रहा है न चलो अब देखो क्या करोगे यहां से एडी बराबर निकालोगे तो 1.8 इंटू 7.2 आपान 5.4 आएगा ठीक है आप एक काम कर सकते हो थोड़ा सा तो हम इससे इसकी तूलना करके हटा देते हैं यह मैं आपको सिर्फ कल्कुलेशन के लिए बता रहा हूं तो 18 इंटू 7.2 हो जाएगा और बच्चा यह चावण हो जाएगा है नवाई सिंपल सा है इसमें एक अंग पे इसमें मैंने हटा दिया अब इसको मैं काट सकता ओ में ऊठाती है यह ality 4 और तीन से काटों गे बहातर को आपको पता 24 придu ऐगा एक पर आपको समझाना है भाई साहब तो थोड़ा फ़र लेट हो जाता है मतलब समझाने का मतलब आप समझ रहो कि एक मिनिट का काम तीन मिनिट में होता है ना ठीक है सभी समझ गये ना बच्चे चलो लिख लो फटा-फट कोई दिक्कत है तो बता दो ठीक है आप को शुशन देखो करा कि की तीरभूज पीक वार की भुजाओं पीकू और की वार पर क्रमशा विंद्धू इफं श्तित है जैसे कहिरा वैसे हम कर लेंगे ठीक है देखो जैसे कहρού हम कर लेंगे इधर यहाँ तक दिखरा है न हाँ तिर भूज, PQR ते एक ट्रींगल हम राक करेंगे ऐसे, जिसका नाम होगा इसमें किसी को कोई मुसीबत तो नहीं ना कोई मुसीबत नहीं ना इसमें चलो, आप क्या करोगे तेखो इनका इंटरनेट सही नहीं, इंटरनेट सही कर लो बच्चा इंटरनेट ठीक कर लो मैं देख रहा हूं कि देख रहा हूं आप थोड़ा सा रूख जाओ मैं देख रहा हूं कि हाँ सब कुछ ठीक है गुड है कि मारकर में थोड़ा सा और इंक डाल लेता हूं ठीक है बिल्कुल टेंशन मतलो चलो मारकर में थोड़ा सा और स्याही डाल लेता हूं तब फिर उपर नंबर दिया गया बच्चा जिनको जो भी पूछना महां पर इंक्वाइरी करो बावू ठीक है दया संकर जी मैं यहां पर आपको कोई बात नहीं रिपलाई कर सकता हूं सिर्फ यहां पर कलास देख लो बस मैं बातचीत नहीं कर सकता हूं सौरी उसके लिए चलो उपर नंबर है उस पर बाद में आपको पूछ पाना चांच अपना कर लो है ठीक है चलो अब देखो ध्यान दो ध्यान दो भाई चलो क्या कहता है ध्यान दीजिए कियरा कि किसी तिर्फूच PQR की भुजाओ PQR पर क्रमसा बिंदू EYF इस्तित है हमने क्या बनाया PQR एक तिर्फूच बना लिया अब क्या करोगे इसके बाद ध्यान दो इसका नाम करण कर दो P Q R हमने क्या किया P Q R इसका नाम करण कर दिया कहरा कि बिंदू P Q और P R पर क्रमसा बिंदू E Y F इस्थित है यानि जो बिंदू P Q है उस पे E है ये इस पे क्या है बिंदू E है और जो P R है उस पे बिंदू F इस्थित है मतलब ये ऐसे है ठिक है? इतना clear है आगे कहता है निम्लिखित में से परते की स्थिती के लिए बताईए कि क्या EF QR के समानतर है अब ध्यान देना जो ये line है EF और ये QR ये दोनों parallel है या नहीं है ये हमें क्या करना है ग्यात करना है बताना है कैसे करेंगे देखो बच्चा जो इस्टूडेंट कल बीपीटी थेवरम देखे थे आधार भूत समानता परमिये उन्होंने देखा था ना कि यदि कोई तिर्भूज है जिस पर किसी एक भूजा के समानतर किसी एक भूजा के समानतर अगर कोई दूसरी रेखा कीश दी जाती है तो जो अकृति बनती उसमें क्या होता पता है यह पी इबटटा एक्यू इक्वल प्य अफ अपान यह एफ आर होता है न यह होती है बीपीटी थेवरम डिस्कृप्स वे लिंक दी गई अगर उसे नहीं देखें तो देख लो नहीं एकदम से पागल हो गया, यह देखो दिख रा है कि नहीं, पहले यह बताओ, इसमें दिख रा है कि नहीं, दिख रा है ना, इंटरनेट नहीं चल रहा आप लोग का, इसक्रीन पे ऐसे टच करो एक बार, टच करोगे, उपर एकदम किनारे तीन डार्ट बिंदू आएगा, उस में तुम्हारे में 140 240 360 फैसे दिया होगा तो तुम 720 या 480 कर लो इसके बाद तुम्हें clear दिखेगा लेकिन तुम्हारा वीडियो रुकार रुकार के चलेगा क्यों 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 क्यों। तुम्हारा in tiny चल रहा है click AI Internet तुम्हारा नहीं चल रहा है इसलिए किलियर तो दिखेगा लेकिन वीडियो तुम्हारा रूप रूप के चलेगा तो चिलाना मत चलो ठीक है अब समझ गए न और दीखने को एकदम किलियर दिख रहा फूल एचीदी में दिख रहा एकदम मस्त दिख रहा है यह मैं खुद देख रहा हूं चलो अब मत बोलना कि न जान दो बहुत इमांदारी से देखो प्यार से मैंने बात बता दिया जिनको बच्चा को क्लियर नहीं हो क्लियर कर लें ठीक है चलो अब हम क्या करेंगे जो चीजें दी हैं उन्हें ध्यान से देखेंगे पी इकल 3.9 इक्यू इकल 3.6 सेंटीमेटर और एफ आर इकल 2.4 सें कि अब चलो देखो क्या होता है आगे देखो ध्यान से अब मतलब समझो कहती है वो हमारी ऊतिए बिपीटी ठेवरेम आधार भूत समानता परविय हमारी यह कहती है कि इस तरह से अगर मतलब अकृति बनी है ठीक है इस तरह से अकृति बनी है मतलब कोई तिर्भुज दिया गया है जिसमें किसी एक बुजा कि समानतर कोई दूसरी रेखा अगर हम खींच देते हैं तो जो अकृति बनती है उनकी जो बुजाएं है PE upon EQ वो बराबर होती है PE upon FR के तो क्या होती है यह दोनों लाइने समानतर होती है तो हम इसी पर इसको चेक करेंगे ठीक है इसी पर हम लोग क्या करेंगे इसको चेक करेंगे कि समानतर है कि नहीं है इसके लिए हम निकालेंगे क्या आप यहां लिखो हल हल लिखो लिखो PE upon EQ भाई बीपीटी थे और मोई लिख रहा हूँ मैं बस इक्यू जो बच्चे बीपीटी थे और आप नहीं जानते डिस्क्रेप्शन में लिंक है देख लो आगे देखो फिर बराबर ये सोरी पी अफ अपान एफ आर क्या हो जाएगा फी अफ अपान एफ आर ठीक है बस सभी का मान रख दो सभी का मान रखने के बाद हल करोगे तुम अगर दोनों बराबर आ जाएगा तो लिख देना आता हाँ पहली स्थिती के लिए एफ पारलल टू क्यू आर मतलब पहली स्थिती के लिए एफ जो है क्या है समानतर है समझ गए ना बच्चा क्या है समानतर है ठीक है चलो आप कोई सवाल है तो बोलो जल्दी से फटा फट बोलो ठीक है ना आप कोई दिक्कत नहीं न चलो चैप्टर सरवन जी चैप्टर नमबर छे चैप्टर नमबर छे है चलो कि अधार बूठ समानता पर्मीर डिस्क्रेप्शन में लिंक के दी गई बच्चा जाके देखलो जिनको नहीं देखा जिनों है चलो पी कमांद 3.9 दिया है हमें यहाँ पर रख देंगे पी की जगा पर 3.9 एक्यू एक्यू 3 सेंटिमेटर दिया है एक्वल आप देखो पी एफ पी एफ और एफ एफ और एफर सब रख दो पी एफ 3.6 और एफर 2.4 यानि यह 3.6 है यह 2.4 है हल कर लो दोनों को देखो दोनों बराबर आते हैं कि नहीं आते हैं अगर बराबर आएंगे तो तुम लिख दोगे कि हाँ यह क्यू आर समांतर है इफ के और अगर बराबर नहीं आएगा तो लिख देना यह समांतर नहीं है चलो लिखो हल करो हमें पता है आप लोग हल करना जानते हो कल्कुलेशन करना जानते हो भाई उपर से दसमलो हटाओगे तो ये 39 बन जाएगा नीचे एक 0 बढ़ जाएगा अगर इसमें देखें तो एक एक अंक पर दसमलो है 11 डिजिट पर क्या बाबू पॉइंट है तो एक एक अंक पर है तो दसमलो आप हटा दोगे दसमलो जो है बराबर अंक पर है आप जानती हो कोई चेंजिंग नहीं होगी इनको आप कल्कुलेशन करोगे झब इनको हल करोगे तुम क्या आएगा पता है इनको काटके देखलो आप 13 बटा ये 3 दामादस न आ ये कितना आएगा दो से काट लो इनको नहीं, 12 से काटो तो 12,33,12,24 आप ये देख रहे हो दोनो बरावर आ रहा की नहीं जल्दी बोलो इकल है नहीं बरावर है ना नहीं बरावर है ना तो तुम क्या लिख होगे नीचे यह बराबर नहीं है, आप ऐसे बराबर लिख के काट दो, मतलब कि यह दोनों बराबर नहीं है, आप क्या लिखोगे, पता है, अब आप लिखोगे, साइड में दिख रहा है क्या, नीचे भी दिख रहा है, मैं एक लाइन नीचे भी लिख सकता हूँ, यह लो मैं घेर के हाँ, इसको लिखने के पहले यहाँ एक काम करो, इसके आगे जगा होगी कोईश्टक में लिख लो बीपीटी पर्मिये से जो लोग चाहें वो हिंदी में लिख ले, हिंदी में क्या लिखोगे आधार भूत समानता पर्मिये से, ठीक है यह बराबर क्यों हुआ, बीपीटी थे और हम से, बीपीटी पर्मिये यहनी हिंदी में आधार भूत समानता पर्मिये से यह दोनों क्या था, यह बराबर था अब यहाँ आप लिखोगे यहाँ पी इपान एक्यू, और यहीं उतार देना है यहाँवाला बराबर, और यह पी इफ, अपान एफ आर, और तुम बराबर का चिन काट दोगे बराबर का चिन काट क्यों दोगे, इसलिए काट दोगे, क्योंकि यह हल करने पर दोनों बराबर नहीं आया ठीक है, इसका मतलब यह क्या बराबर नहीं है, ठीक है है ये ठीक है आता हा क्या बोल रहा था हमें करने को भई E F समांतर Q R E F समांतर Q R नहीं होगा क्या होगा ये समांतर नहीं होगा क्योंकि ये बराबर नहीं आया ठीक है न बच्चा इतना clear है जल्दी से लिख लो उतार लो सभी बच्चे भाई समझ में आरा सेखर आवस्ती आराना समझ में हनुमान परसाद अग्रहरी सर्वन सिंग बच्चा देखो एकदम मस्त दिख रहा कोई दिक्कत नहीं बाबू ठीक है सुसील कुमार तुमको नहीं पढ़ना तो तुम जाओ यार कितना देर चलेगा क्या कैसे फालतू की बकैती मत करो हां क्योंकि जो बच्चे पढ़ने वाले उपढ़ेंगे अभी तो कला सुरू नहीं हुए तूं करो कितना देर चलेगा का है तुमको लगी है का लगी तो जाओ पहले करके आओ चलो लिख लो जल्दी से यह बहुत ही आसान है वेरी सिंपल है बहुत ही सिंपल है सामने आपके लगा है लिख लो उसके बाद फिर हम इसको मिटा के आगे बढ़ेंगे एकदम मस्त दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं सभी बच्चे यह जान ले यह क्लास रेगुलर पीब्यारे स्टडी 3.0 चैनल पे जरूर देखें उस पे हर दिन कलास चलती है तो यह पहले कंडिशन के लिए हो गया भाई अब इसमें और भी कई सवाल दिये गये हैं मैं इनको मिटा दूंगा पहला कुश्चन इसमें का बाकी सारा सवाल वही है इसमें सिकेंड पार्ट है अब हम सिकेंड पार्ट पे चले जाएंगे हमारे साथ ठूखना बच्चा चलो तो यह चीज तो हमें नहीं मिटाना है यह हमें नहीं मिटाना क्यूंकि इसी पर हमें क्या करना स हना ठीक जिन बच्चों के पास NCERT गडित की किताब है उनको सब दिख रहा होगा कितने पार्ट है और जिन बच्चों के पास कोई दूसरी प्रकासन है मनोहर प्रकासन है राजिव प्रकासन है लक्षमी प्रकासन है कोई भी उन्हें परेसान नहीं होना है क्योंकि सिलेबस वही है कोशिस करना है चलो सवाल नंबर दूसरे पर हम लोग बढ़ते हैं आगे दूसरे में क्या-क्या दिया है ध्यान दो भाई सुभास याद हो जी ठीक ठाक हो ना चलो देखो सिकेंड पार्ट में दिया बच्चा पी चार सेंटीमीटर क्यू इचार दस हम लो पांच सेंटीमीटर लिखो पी इचार सेंटीमीटर उसके बाद और कुछ दिया है क्यू इच 4.5 सेंटीमीटर दियान देना जो जो दिया है मैं वही लिख रहा हूं बाकी कुछ नि कर रहा हूं तुम्हारी किताब में दिया है हां चलो आगे का दिया है पी इफ इसमें पी इफ भी दिया है आठ सेंटीमीटर और इतना ही नहीं इसमें RFV दिया है भाई 9 cm इतना क्लियर है ना बच्चा ये दिया है अब ध्यान से देखो आगे क्या होता है बहुत ही प्यार से देखो ये दिया है question एक बार फिर से पढ़ो जो नए बच्चे अभी अभी आए हैं उनके लिए एक बार सवाल हम फिर से पढ़ेंगे कहरा कि किसी तिर्भूज PQR की भुजाओ PQ और PR पर करमसा बिंदु EYF इस्थित है हमने क्या किया एक तिर्भूज बनाया जिसका नाम रखा PQR कह रहा था कि भुजाओ PQ पर बिंदु E और PR पर बिंदु F इस्थित है तो हमने क्या क्या इनको बिंदु को इस्थित कर दिया इतना ठीक है मैंने एक लाइन खिच दिया जो कि क्या हो गई QR के समांतर हो गई वैसे भी हो जाएगी सिंपल सी जैसे question में कह रहा था तो कह रहा कि निम्लिखित में इसे करते कि स्थिती के लिए बताईए कि क्या EF समांतर की वार के देखो ये समांतर तब होगा जब हम BPT theorem लगाएंगे आधारभूत समांता परमिये description में लिंक दी गई जो बच्चे BPT theorem नहीं देखे जरूर देख ले क्योंकि बिना BPT theorem आधारभूत समांता परमिये कि तुमको ये समझ में पक्का नहीं आएगा ठीक है तो उसको जरूर देख लेना और वो जिस channel पे है उसकी link description में है दूसरा channel है लेकिन क्या है बहुत अच अगर सोलः पर करना अगो सूंच पूछना है तो छलो कि कौंई कर लो कि देखो प्यकमान दिया त्म 4 संट्मीतर जो भी दिया रखो फटा फट ये लो इसकी जगा पे हमने लग दिया फोर अब देखो डीक्य निया नहीं के अपे अप्झेशा कि धेयाताको ड्रूरा दॉ दिया तो ही है तो यह कित्ता दिया इसको लिख दो 4.5 ना जल्दी से सभी बच्चे लगा कि बता मुझे आ रहा बराबर कि नहीं आ रहा है भाई EQ या QE 4.5 नीचे रख दो बराबर PF PF का दिया है में PF8 दिया है और F, R या R, F मतलब होई है न भाई चाहे F, R बोलो चाहे R, F बोलो मतलब होई है तो यह 9 दिया है बस इसे हम क्या करेंगे हल करेंगे हम देखेंगे नीचे एक अंग पर दसमलो है उपर हमें सीखा है हां विसे कार दो पांच अठे चालिस श्री पांच नो पात्यालिस इक उफ व अट का नो हमने क्या देखा है रहे पटानों हमने क्या देखा हमने यह देखा कि दोनों बराबर है एल एचेस इक्कॉल रहेचेस है है ना बराबर है बोलो जल्दी से बोलो फट से लिखो यह दोनों एक्कॉल है ना बच्चा बराबर है ना तो तुम क्या लिखो गया सपश्टी करण में इसको इतना कर लो उसक लिखना जरूरी है ठीक है यह सवाल है यह इसका सलूशन है फिर यह क्या है अस्वाषEd Village न जरूरी है क्या लिखोगे यहां लिखो किला सिलिखे लाइस्ट यहाँ यही लिख दो पर मिए जो दी गई थी पी इअफान इक्यू पी फ आप आफान एफ आर है, भाई देखो यह बराबर है यहाँ पे देखो मैंने अभी पहले याले बराबर कचीने लगाके काट दिया था, मतलब बराबर नहीं थी, तो क्या लिखोगे अताहा, इफ भैरलल QR, इफ लिए इफ जो है QR के समानतर होगा, क्यूं होगा आधार बूत समानता पर्मिये से BPT theorem से description में link दी गई मैं फिर से बता रहा हूँ जो बच्चे BPT theorem नहीं देखे वो जरूर देख ले ठीक है चलो तो यह आपका प्रशनावली 6-10-2 सवाल नमबर 2 part 5 second complete हो चुका है मैं सामने से हटता हूँ आपके लिए कुछ सिकेंड का टाइम है आप इसका screen start ले लो note कर लो उसके बाद फिर हम इसका अगला part करेंगे द्यान से देखना बहुत ही प्यार से देखना चलो हो गया ना लिख लिए सभी बच्चे आगे बढ़े चलिए अब द्यान दीजी अब क्या होगा ये तो आपका हो गया अब इसको मिटा दो question मैं यही से मिटा रहा हूँ चूकि हाँ एक बात और चूकि मैं theorem तो नहीं मिटाऊंगा हर बार लेकिन आप लोग क्या करोगे पहला prove करने के बाद दूसरा फिर इसको अलग से फिर से लिखोंगे ऐसे अब решat me ये समान आधार भूत समानता पर मिये आधार भूत समानता पर मिये या फिर भी पी टी तेवरम भी पी टी तेवरम लिखना नभूलना ठीक है चलो अरे बीपीटी मतलब वही बेसिक प्रोबरेशनल और परमिय यह थेवरं ठीक है थार्ड पार्ट पे हम लोग चलते हैं तीसरा पार्ट देखो ध्यान से जो नए चात्र जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आइकन आन करें नोटिफिकेशन की बटन जरूर दबाएं जिससे कि उनको कलास की सूचना भी मिल सके ठीक है बिलकुल फ्री कलास होती यूटूब पे आप हर दिन देख सकते हो सुबह आठ बज़े से PBR Study 3.0 चनल पे हर दिन सुबह आठ बज़े से चलो PBR Study 3.0 चनल पे हर रोज तो भी यह इसमें का अगला कौन सा दिया है तीसरा पार्ट देखो का का दिया है लिखो सभी PQ इसमें दिया है तीसरा पार्ट PQ 1.28 cm इसमें PR भी दिया है 2.56 cm इसमें PE भी दिया है 0.18 cm और का दिया है एमें? एमें एक चीज़ और दिया है वो का दिया है देखो देहां दो आप लोग PF यह दिया है 0.36 cm यह इतनी चीज़ें यहां पर दी गई है अब हम लोग फिर से BPT theorem में इनको रखके क्या करेंगे एक बार फिर फे ट्राइ करेंगे ठीक है ना कोई समस्या होगी तो निसां कोच कमेंट करना बिल्कुल टेंसर मत लेना क्वाल्टी चेंज करके देखो एक दम मास्त दिखेग है उसके बाद देखो एक्यू एक्यू कहीं दिया है नहीं दिया है अब हमें एक्यू तो दिया ही नहीं अब क्या करेंगे अब बड़ी मुसीबत आई देखो समझो एक्यू मतलब यह वाला जो भूजा है हमें इसका मान नहीं दिया है उरह है दिख़रहना आपको ंडड़्डा दिखरहना भाई है तुम यह सोचो कि अगर PQ दिया है और इसमें से हम PE घटा दें तो यह आ जायागा ना तो हम क्या लिख सकते हैं इसको इसको हम लिख सकते हैं PQ माइनस यह कौन समान है PE ठीक है एक लाइन और आगे बढ़ा लेंगे अब जाने दो PQ माइनस PE ठीक है इसका मान अभी रखेंगे बाद में ठीक है ना भीया कुझ विहारी जी आ रहा समझ में अब ध्यान दो तीन भी है ठीक है चलो अब देखो हमें PF कमान दिया है PF कमान दिया है 0.36 और देखो या FR भी दिया है का या EF दिया ओ आर एफ कहीं दिया है या FR या RF कहीं दिया है बोलो जल्दी बोलो दिया है नहीं दिया है यह कहीं दिया ही नहीं है तो क्या करोगे भाई यह देखो यह नहीं दिया है यह हमें दिया ही नहीं है तो हम क्या करेंगे इसको भी निकालेंगे जैसे उधर निकाले थे, यानि हम पूरे में से PR से, अगर हम PF घटा देंगे तो यह फार आ जाएगा, तो हम लिखेंगे PR-PF, बस हो गया, सब कमान रख दो, फटा-फट निकाल लो, इनके मान पहले से रखे हैं, तो हम लिखेंगे 0.18, PQ कमान देखो बच्चा दिया है, 1.28 दिया है, यह 0.36 ऐसे लिख लोगे, PR, PR दिया 2.56, इसमें किसी को कोई जंजट नहीं है, माइनस का PF, PF दिया है 0.36, हल कर लो, बस अगर दोनों बराबर हैं, तो लिख दो के समानतर है, यह समानतर है, और अगर बराबर नहीं आते हैं, तो लिख दिना नहीं समानतर है, बस हो गया, चलो, यहाँ पर देखो, बराबर बराबर अंक पर दसमलों लगे हैं, तो हम दसमलों को हटा सकते हैं, बिना को रखेगा एक मिनट रुख पहले उसको भी कर लो उसको भी कर लो द्यान से देखो पी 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 0.18 क्या दिया 0.18 इसको थोड़ा सा इधर साइड कि स्कालो चुकी जगा कम है तो 1.28-0.18 ठीक ना इतना ठीक है ना आप कोई दिखकत नहीं न अब इनको पहले घटा आलो तब आगे कुछ करेंगे तो यह 0.18 मतलब पहले न को ऐसे लिख लो ठीक है इस में से इसको सब्ट्रेक करो चलो घटा की दिखा देता हूं मैं तुम लोग को यह लो 1.28 पॉइंट के नीचे पॉइंट यह 0 है ना घटा लोगे सिंपल सायर आठ में से आड़ गया 0 दो में से गय एक दसमलों एक में से 0 गया एक यानि कुल मिला करके फाइनल में आपका कितना आ गया 1.10 ना 1.10 आ गया इसके नीचे लिखता होगे 1.1 सुने बढ़ाबर इसको भी इसमें से घटाओगे, सब्ट्रेक करना आप लोग को आता है, लेकिन दासमलों में है, तो हम बताई देते हैं, देखो, 2.56, इसमें से 0.36 क्या करोगे, घटाओगे, यह लो, यह 0.36, यह 0, 5 से जब 3 जायेगा 2, यह नि 2.20 आयेगा, इसको हम ऐसे उतार देंगे, यह 2.20, बस हो गया, हल करके देखो, क्या यह दोनों बराबर हैं आपस में, अब इसके आगे चाहिए इसको तुम हल करो या ना करो, यह दोनों बराबर ना है ना आएंगे न, आएंगे बराबर का, करके देख लो और फिर बताओ मुझे, बराब बराबर है ना भाई, सेखर आवस्ती जी, थेओरम क्या होता है ध्यान से देखो, इसको हिंदी में बोलते हैं, बुनियादी समानता परिमिये, अर्थात, इसका मतलब क्या हुआ, इसका अगर हम फुल फार्म देखें, तो होता है बेसिक प्रोपोर्शनिल्टी थेओरम, य जैसे अगर कोई इस तरह का तिर्भुज दिया गया है, ठीक है, तो उसमें जो भुजा A, E, A, D है, ये और ये B, D, देख रहे हो ना, इन दोनों का अनुपाद, इसके जो दूसरी आपोजिट साइड है, मतलब इसके सम्मुक भुजा, इसका जो इस तरह से आधा-धा दिय आईए, ये एक थेवरम एक परमिय है, जैसे इसको ऐसे समझ सकते हम, अगर ये 3 cm दी गई, और भाई साहब, ये B, D, 5 cm दी गई है, और आपको A, E, 2 cm दी गई है, ये 7 cm दी गई है, तो आप इसे, A, D means 3, और ये 5, इक्वल, A, E means 2, और ये 7, इसे आप कुछी तरह से परद कर सकते हो, इस थेवरम के अकॉर्डिंग, ठीक है, अक्सर जब हम लोग काल्कुलेशन करते हैं, तो हमें ऐसे ट्राइंगल में सिच्वेशन मिल जाती है, तो इनको हम इस तरह से कर देते हैं, तो आप लोग कन्फ्यूज हो जाते हो, कि ये कैसे होता, क्यों होता है, तो बह स्टेंडर्ड लेबल का है, देखो, कहता है कि मैं हिंदी बताऊंगा, इसका टैंसन मतले, इसका मतलब ये है, कि ये कोई तिर्भुज जैसा दिया गया है, और उस तिर्भुज में किसी एक भुजा के समानतर कोई दूसरी रेखा खीच दी जाए, मैंने क्या किया, एक तिर्भुज पहले बनाया था, जिसका नाम ABC था, हमने BC के समानतर इसके पैरलल एक भुजा, एक रेखा DE खीच दिया, उसके बाद क्या कहता है, देखो, इसका मतलब यह है, कि जो यह लाइन आपने खीचा, यह इस भुजा AB और AC को बीचो बीच में एक निश्चित बिंदू पर क्या करती है, पतिचेद करती है, कर रही है ना, और अगर ऐसा करती है, तो हम, इस तिर्भुच के आधे इस पार्ट को, जो नीचे है इसको अनुपात में, और बरावर करके, यह और यह दोनों अनुपात में ऐसे लिख सकते हैं, जैसे लिखे हैं, यह इस थेवरम का मुख्य मतलब है, लेकिन इसको हम कैसे लिख सकते हैं, क्यों लिख सकते हैं, इसको प्रूब हमें करना है तो क्या करेंगे आप इने नोट कर लो जल्दी से स्क्रीन साट ले लो फिर मैं इसको लिखता हूं चुकि हमारे पास पेज एक है तो मैं इसको मिटाओंगा ठीक है जल्दी करो लिख लो कोई बच्चा कलाश चोड़ के मत जाना बहुत ही इमांदारी से तो सामझ में आएगा बहुत महीनत से मैं आपके लिए यह कर रहा हूं चलो अब देखो ध्यानदो हमें कुछने दी गए हैं और कुछ छीजने निकालनी है उन्हें हमें ध्यान से देखना है देखो गिबन दिया है क्या-क्या दिया ध्या ध्यान से समझो हिंडि इंगली dh साइड जो है DE, यह क्या है DE, बूजा BC के समानतर है, भाईया जो साइड DE है वो BC के पैरलल है, तुमको भी दिखरा देखो यह, है ना पैरलल, यह दिया है, आगे करा जो की AB को बिंदू D और AC को बिंदू E पर काटती है, सिंपल सी बात है, AB इसको बिंदू D पर यह काट रही है, रेखाए, E DE और AC को बिंदू E पर काट रही है, यह दिया है, चित्र में ही दिया है, सिद्ध क्या करना है, हमें यह पूरूप करना है, आप लिखोंगे, इंगली स्वाले, पूरूप देट, क्या, AD अपान DB, AD अपान DB, इक्वल AE अपन EC होगा, जो मैंने उधर साइड में भी लिखा है, यही हमें क्या करना, पूरूप करना है, इसे आप लिख लिख लिए, तो मैं मिटा दूँ, और जल्दी से आप इसको भी नोट कर लो, स्क्रीन साट ले लो, मैं इसको मिटा की, फिर नेक्स्ट पेज पर मैं आपको, का इंस्ट्रक्शन करवाओंगा, मैं इस ही में करवा दे रहा हूं का इंस्ट्रक्शन ध्यान तो, रचना में क्या क्या करेंगे, हमें कुछ चीजें इसमें का इंस्ट्रक्शन करनी होंगी, तब ही हम प्रूब करवाएंगे, लिखो, ज्वाइन बी एंड सीडी, यहां पर लिखो आपका इंस्ट्रक्शन मे हम क्या करेंगे इसको जोईन करेंगी वैसे अगर इसको अलग पेचेंज से कर देती तो आपके लिए ज्यादा बहतर रहता ना है एक काम करो इसको डाट्टी से कालो या रेड से कालो जीससे आपको कंस्ट्रेक्शन अलग समझ में कि रचना क्या कियी हो मैंने color change कर दिया, आपको लग रहा होगा, जो red है, वो क्या है construction है, रचना है, इतना ही नहीं अभी इसमें और भी करेंगे, हम क्या करेंगे, and draw ef, लिखो, यहाँ पर लिखो, and draw, क्या draw करेंगे, लिखो, ef, parallel तो हो गया, यह perpendicular av, मतलब समझो, हम एक line draw करेंगे, ef उसका नाम होगा, और वो ab पर perpendicular होगी, यानि, यह, यहाँ पर ef, ठीक है, अब हमने क्या किया, एक line draw कर लिए, जिसका नाम ef है, वो ab पर क्या है, perpendicular है, लंबवत है, ठीक है, और इसके आगे, अभी और इसमें करेंगे, and, लिखो, and, dn, dn, perpendicular ac, एक line order करेंगे, जिसका नाम dn होगा, वो perpendicular होगी, ac पर, यह, यह, नमबर तुमाने खुद से लिखे थे, यहाँ से कोई है नहीं, ac, यहाँ पर क्या हो गया, ac पर perpendicular होगा, dn, यह, इसका नाम है, यह, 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 लिख दे रहा हूँ, बाबु क्या लिख दे रहा हूँ, यह, ठीक है, यह, नमबर तो मैंने खुदी से लिखा था, 357, यह तो गहीं दिया नहीं था, यह तो मैं तुमको समझाने के लिखा सा चलो, ठीक है, यह का इंस्ट्रक्शन हो गया, अब आगे कुछ नहीं करना, इसमें, लिख लो इतना क्या है, यह, रचना के पध्ध है, अब हमें क्या करना, सलूशन करना इसका, अभी तक तो हमने महत्तपुर्ण कुछ एक्टिविटी किया, आप हम इसका सलूश देखेंगे, इस्टार्ट होता है, जल्दी नोट कर लो, स्क्रीन साट ले लो, अब मैं सलूशन देखूंगा एक नहे पेच से, बहुत जल्दी करो, फटा फट फट फास्ट, हो गया ना, चलो, वीडियो छोड़के मत जाना बच्चा, पूरा देखो कि तब ही समझ में आय चुकि हमें क्या करना है, हमें इनको प्रूब करना है कि AD upon DB जो है, वो AE upon EC के बराबर होता है, तो पहले हम इनका area निकालेंगे, छेतरफल निकालेंगे, तब हमें इनकी जो मुख्य प्रॉपर्टी है, वो मिल जाएगी, जैसे हमें इनको प्रूब कर पाएंगे, अब जैसे वो हो रहा था ना बटे में, वैसे A भी होगा, लिखो, तिरभूज, B, D, E का छेतरफल, अब ध्यान से समझो, A, D, E का छेतरफल, यानि A, A, D, E, इस ट्रैंगल का जो area होगा, क्या होगा, हमें पता है, का पता है, हमें ये पता है, कि एक बटा दो, आधार गोड़े उचाई ये सूतर होता है, का बटा दो होता है, एक बटा दो, आधार गोड़े, उचाई, ये क्या होता है, अब देखते जाओ ध्यान से, हम क्या करेंगे, एक बटा दो, आधार, देखो, अगर हम ये ट्रैंगल लेंगे, A, D, E, तो हम सबसे पहले, A, D, E, बोल रहे हैं, ये हमारा क्या आधार है, बेस है, ठीक है, ये क्या है, बेस है, अगर इसकी उचाई की बात करें, तो जो इससे सीधा गई है, सीधा कौन सी गई है, बताओ, बैस सीम्पल सी बात है, ये आधार, A, D, है, उचाई क्या है, E, F, है, क्या है, E, F, है, तो आधार क्या है, A, D, ह उचाई क्या बच्चा EF है ठीक है यह हो गया एक बटा दो आधार गुड़े उचाई इसी तरह से हम दूसरे में लेंगे BDE में अब देखो BDE क्या हो जाएगा इसमें बटा दो आगर उचाई की बात करोगे बाबू तो उचाई क्या होगा इसमें वी एफ होगा ना व्याइज क्या होगा इएफ होगा अब तुम कहोगे इएफ का हाए होगा अरे तिर बुझ ले पीडि दिए तो उचाई एफ कैसे हो जाएगा ये तो बड़ा अत्याचार कर रहे हो ऐसे कहोगे ना लेकिन आप ये चीज़ समझो, अगर मैं आपको एक ट्रेंगल दिखाऊं, ध्यान देना बहुत छोटा फर ट्रेंगल है, यहीं पर मैं कहीं रखा हूं उसको, वैसे वो इसके आकार का तो नहीं है, लेकिन फिर भी आप समझ जाओ की चीज़ों को, तेखो, जैसे मैं अगर ऐ ऐसे ना रखूं आधार, मैं ऐसे कर दूँ, इक बार फिर समझो, मैं आधार को ऐसे ना रखूं, ऐसे मैं ऐसे कर दूँ, तो तुम क्या बनाओगी, पता है, यह ऐसे कर दूँगा, यह अगर मैं यहां पर रखूंगा, क्या जाएगा, वैसे भी हमारा जो त्रिभूजा का कि तो कमेंट करके बताना थिक है तो यह क्या हो जाएगा भाई इस तक न क्लियर है अब यहां से देखो में क्या मिलेगा is तो यह अपान टू आपन टू कैंसिल हो जाएगा if canceu जायगा बाबू फाइनल में आपको मिलेगा working on the नीचे डीवी मिलेगा यह इक ऐसा नंबर फास्ट हो जाएगा समी करन नंबर एक लिख लो जल्दी करो फट से देर मत करो उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं अगला नेक्स ट्राइंगल में और फिर आगे बात करते हैं बहुत जल्दी करो बहुत फास्ट शूफर फास्ट ल मैं बताऊंगा फिर से बताऊंगा लेकिन कलास मत चोड़ना कि मैं भाग जाओं नई पूरा वीडियो देखना बस पांच मिनट और अगला इस्टेपी स्टार्ट होता है यहां से देखो अब हमने क्या क्या कर लिया ए डी ए और दूसरा ट्रेंगल हमने लिया था बी डी य यहांनी ऊपर का यह इतना मैं पूरा हल कर लिया नीचे का हमने इतना हल कर लिया अब ही यह नीचे वाला बचा इतना यह यह जोड़ेंगे उसका नाम क्या रहेगा पता है c e d ठीक है c e d ठीक है तो a d e and यहां पर क्या लिखोगे फट से लिखो c d e ठीक है चलो लिखो जल दे लिखो c e d ठीक है इसका छेटरपाल बस यह चैंजिंग करने हो बच्छा तो जैसे वहां पर लिखे तो ऐसे फार्मूला लिख दो एक बटा दो आधार गुडा मुचाई इसमें भी हो जाएगा एक बटा दो आधार गुडा मुचाई फार्मूला तो वही रहेगा कुछ अलग तो होगा नहीं चलो रख दो एक बटा दो एक ट्रीक जान लो जैसे अभी करें थे वैसे ही मैं आपको एक ट्रीक बता दूं एक बटा दो हमें सिद्ध क्या करना बच है एक बड़ हमने इसको अधार लिया था एक बार इसको अधार लेंगे ना तभी तो यह बनेगा ठीक है ब मानओगे ऐगा फिर सात में दिसागा क्यों लूब हम ने क्या दो सिक्ट हम मैं भाणे यो घिय नות काम करना दो ब्रूसरा हम एक बटा दो हमें और क्या सिद्ध करना बाबू नीचे क्या है EC है ना नीचे क्या है EC है ना तो ये EC और गुड़ा फिर से क्या वही DN जो मैंने लंब खीचा था यहाँ पर आपका बच्चा कट जाएगा ये एक बटा दो एक बटा दो कट जाएगा फाइनल में AE का बचेगा AE आफान EC बचेगा ये एक वैसन नमबर सिकेंड हो गया जो को मैंने अभी एक वैसन निकाला था एक ही आगया दो एक वैसन हो गए एक वैसन याद रखना बोलना मत अभी इनका काम लगेगा ठीक है जल्दी करो फटा फटा करो उसके बाद आगे बढ़ते हैं मैं बार बार बोल रहा हूं फिर से बोल रहा हूं कलास को पूरा देखना पूरा देख लेना फिर मुझे बताना कि नहीं समझ में आया जब तक पूरा नहीं देखोगे तब तक समझ में नहीं आएगा चलो आगे चले चलो गुड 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 लाइक करो यार जो बच्चे अभी तक किसे यूटूब पर डेमो देख रहे हैं या फेस्बूप पर लाइक करें देर ना करें तुरंद लाइक करें इतना आपने लिख लो तो मैं आगले सलूशन करता हूँ नेक्स्ट पेज में आगे चलता हूँ जल्दी करो हो गया ना सभी बच्चे लिख लिए इसको मैं मिटा रहा हूँ अब यहाँ पर एक बहुत ही महत्तुपूर्ट फैक्ट आपको देखना है वो क्या है ध्यान से देखो बहुत ही ध्यान से समझो जो लाइन लिखी पहले पढ़ लो चूंकि BDE और CDE दो समान आधार DE और समान समानतर लाइन DE और BC के पर बना हुआ दोनों तिरभूज है रखाओं फिर से देखो PDE यह तिरभूज और दूसरा करा CDE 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 यानि यह तिरभूज और यह तिरभूज करा कि दो समान आधार भाई सिंपल सी बात है समान आधार है समान आधार क्यों है क्योंकि यह तिरभूज अगर हम लेंगे यह तिरभूज लेंगे इसमें तुम द होती है कि समान आधार डी-ई और समान समांतर लाइन जो है वो डी-ई और बीची के बीच बन रहा है इस तरह का अगर कभी टरंगल बनता है तो उनके छेतरफल बराबर होते हैं इनको मैं यहां बना दू आठिपीसियल तरीके से ऐसे समझ लो बच्चा अगर इनके बीच में क शेतरफल क्या होंगे आपस में बराबर होंगे की नहीं बोलो बराबर होंगे ना यानि ये ये और ये समझो बराबर होंगे ना तो इस कारण से क्या होंगे ये हम दोनों को बराबर लिख सकते हैं अब आपको समझ में आ गया ना देखो इस तरह से मैंने क्या किया इन दोन से अब लेखेंगे क्या समी करण 2 से समी करण 2 से समी करण 2 अभी अभी मैंने बनाया था आप लोगों ने लिखा था वीडियो बैट करके फिर से देख लो क्या बनाया था लिखो अब करोगा तेक है यह तुम क्या करोगे अब्या इसका छी तरफ्ल अब क्या होगा वहिए इसका जोच焦 अभी हमने फ्ाइंड किया था अब आपने देखा होगा सिंप्लिफाई किया था मैंने सूतर उतर रखके तो एए अपान सी याया था यही आया था देखो ADE और CED का यह चेतरपल है दोनों आ गया ना लेकिन यहां अगर तुम देखो तो तुमको क्या दिखराया है देखो PDE का जो चेतरपल है CED के बराबर है यानि हम यह कह सकते हैं क्या कह सकते हैं अब इसमें एक और अलग कांसेप्ट देखो समझो यहां से कैसे देखो समीकरण 2 से यह इतना आ गया ठीक है यह ठीक है लेकिन समीकरण 3 से हमने एक इसका solution निकाला है वो क्या है इसका conclusion देखो मैंने निकाल लिया है कि जो area of BDE है यानि कि जो BDE का छेतरफल होगा इस तरभूज का BDE इसका छेतरफल जो होगा CED के बराबर होगा किसकी बराबर CED के मतलब इसके बराबर होगा तो बच्चा अगर इसकी बराबर होगा तो हम C, E, D की जगा पर ये B, D, E तो लिख सकते हैं न चुकि ये बराबर है नहीं है लिख सकते हैं न इसमें कोई मुसीबत नहीं है तो उपर तो कुछ बदलेगा नहीं उपर ऐसे रहेगा तिर्भूज A, D, E का चेतरफल नीचे क्या लिखोगे बाई साहब नीचे आप C, E, D की जगा पर B, D, E लिख दोगे चुकि दोनों बराबर हैं तो आप लिखोगे तिर्भूज B, D, E का Sorry, B, D, E नहीं B, D, E ठीक है B, D, E का चेतरफल अब तुम समझने की कोशिस करो A, D, E, इससे अभी क्या कंक्लूजन हम लोगों ने निकाला था क्या निकाला था, A, E निकाला था ना A, E निकाला था ना बच्चा A, E अपान क्या हो जायागा, फिर E, C हो जायागा तो नों बराबर भी तो हो गए ना यार तो यह क्या हो जाएगा ae upon ec है ना यह question number four निकाल दिया आपने हो गया प्रूब क्या प्रूब हो गया उत्तर आ गया ae upon ec आ गया ना और equation number first से हमने क्या निकाला था आपने देखा होगा समीकरण number 1 से पहले ना देखो उसको पलटके क्या निकाला था चलो जल्दी करो देखो आपको समझने के लिए मैंने question number five एक बार फिर से आपके सामने ला दिया देखो देहन दो पहला भी अभी मैंने इसको सिद्ध किया था इसमें बीच में एक सूतर भी लगाया था कि जो a d e था और b d e था वो a d और b d के बराबर था ना बच्चा और य यह ना समान यह नि आपने सिद्ध कर दिया कि दोनों बराबर है ना अब नीचे आप लिख सकते हो हमारे में जगर नी इसलिए मैं यहां बीचे लिख दूंगा आप वहां लिख सकते हो आता हां सिद्ध हुआ क्या सिद्ध हुआ कि a d upon यह db या इसे bd लिख लो ठीक है सि प्रूब्ड यह इसके बराबर है अभी तक आपने फॉर कुश्चन देख लिए फाइफ नंबर जो आकृति 6.20 में करा कि d e oq के समानतर है 6.20 आकृति का मतलब यह फिगर आपके बुक में कुश्चन दिया ऐसे इसलिए मैंने ऐसे लिख दिया ठीक है इस फिगर में कह रह समानतर है अप समझ रहा ह capac Cup लेज हो और ऊगी डीजो को महीं होगा इधर वाला। ये ठीक है इद्वालादार ट्रूर के समानतर अगरम डीजेए लेंति ट्रूर के शमानतर तो है नहीं तो इधर को मतलब यह करे चलांतर कहा है कि प्रहें निद्चनाश्चन गेющ समानतर औ पर में ऐसे कुछ होता है ना देखो उसका लिंक डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा आप सभी बीपीटी थेओरम जरूर देख लेना तभी यह आएगा समझ में नहीं तो समझ नहीं पाओगे बीपीटी थेओरम पीडियार स्टेडी लिखके यूटूब पे भी सर्च कर सकते स्वाब ठीक है चलो नहीं नंबर दिया उस पर संपर्क करना मिल जाएगा तो भाया यह कोईश्चन में दिया है कि यह बुजा डी वो क्यों के समानतर है डी एफ मतलब यह दोनों यह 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 बुजा जो है इसके समानतर है तो कहरा सिद्ध करो फिर दर्साइए का मतलब होत तो कोई चीज पूरूब करने के लिए हम सबसे पाहले लिखते हैं जो में दिया है क्या लिखेंगे दिया है जो इंग्लीज मेटियों वाले बच्चें वह लिखेंगे और लिखेंगे दिया है देखो हमने जब बीपीटी थेवरम पढ़ा था इसको इधर हम साइड कर दें बीपीटी थेवरम में थोड़ा का चार्चा कर लेते हैं कुछ मिनट चुकि वह बहुत ही इंपॉर्टेंट है बीना उसके तुम इसको कर नहीं पाओगी बीपीटी थेवरम कहती है कि य बीटील में जानकारी के लिए डिस्क्रेप्शन में लिंक है उस पे जाकि आप बीपीटी थेवरम पढ़ो 15 मिनट का वीडियो है इस बीपीटी को हमने बेस मान लिया और इसी के समानतार एक रेखा इसमें तिरभूज में ऐसे खीच दिया ठीक है और हमने मान लिया कि इसक बराबर होता है किसके A,E upon C,E या E,C के ठीक है A,E upon ये EC के क्या होता बराबर होता है यही कहती है क्या वीपीटी के थावरम यही कहती है मतलब वही basic क्या बोलते हैं इसको मैं देख लेता है मुझे हिंदी नहीं समझ में आ रहा है आधार भूत समानुपाति का पर्मिय बोलते हैं क्या बोलते हैं आधार भूत समानुपाति का पर्मिय यही होती है जो मैंने यहां पर बताया कि अगर कोई तिर्भूज है उसमें से कोई भूजा को बेस मान लो उसके समांतर को ये रेखा अगर तिर्भूज में खीच दो तो जो तिर्भूज बनता है ये कटा हुआ उसकी ये भूजा AD upon DB बराबर होती है AE upon EC के यही है BPT theorem तो हमें कुलमिला के इसमें BPT theorem ही दिखाना है नशी यही दिखाना है ना करde कि दिखाओ कि DF समांतर है qrk कर्यां मतलब कुलमिला करके हमें ये समांतर दी गये हमें उल्टा जो हूआ भि़ोम सिद्ध करने BPT theorem का तो चलो कर लेते हैं उसके लिए हम क्या करेंगे पहता है आपको देखो step by step देखना कोई बच्चा कलाश चोड के नहीं जाएगा ठीक है अगर step by step देखो कि सब समझ में आएगा और अगर आप चैनल पे नहीं नहीं आए हो तो subscribe जरूर करिए और बेल आइकन अन करिए वीडियो को like करिए ठीक है चलो देखो आगे देखो हमें इसको स देखने की कोशिस करना भाई इधर साइड दिख रहा है तो मैं साइड में बना देता हूं चुकि यहां पर जगा थोड़ी सी कम पड़ेगी तो मैं साइड में बनाऊंगा आगे देखिए मैंने आपकी सहुलियत के लिए थोड़ा टाइम बचाने के लिए मैं उदर फीगर आप समझो अगर हम इस तिरभूच को थोड़ा सीधा करने जो वहां पर देख रहे हैं थोड़ा ऐसे वह पिचक गया ना अगर हम सीधा करने बच्चा तो तुमको ऐसे मिलेगा यह बोलो मिलेगा की नहीं यह ऐसे नहीं ऐसे नहीं करबढ़ो गया ना पुरा जो बीच वाल माइसे पिचका है तो ऐसे मिलेगा ना और अब यहीं मैंने यहीं आपको बताया था कि यह BTT theorem है बताया था ना बताया था ना वही अभी बताया था नहीं तो उसके करणिंग क्या है की पी एपान इक्यू हो जाएगा और पीडीएपान डियो हो जाएगा तो चलो फटा ही नहीं करना नहीं तो समझ में नहीं आएगा यह बहुत आसान नहीं यह सबसे टप चैप्टर है यह क्राफ्ट अंत का है कि अब हम लीखेंगे P.O. Q में तिर भूज लिखो आप सभी है जइन ट्राइंगल पी-ो-q इंडि मेदा를 में लिखेंगे तिर भूज P.O. Q में तिर भूज पी-ो-Q Q में क्या-क्या है पहले यह देखो भया तिरे भुच P O Q में सबसे पहली बात है कि हम देख रहे हैं E D समांतर है क्यू ओके चाहे तो इसको लिख लो वैसे तो E D समांतर जो है या फिर D eq equal समझ में आ रहा ना अभी अभी मैंने bpt theorem पढ़ाया था उसी के according ठीक है वैसे इधर हो जाएगा pd upon do हो जाएगा क्या हो जाएगा pd upon do हो जाएगा ठीक है समझ में आ रहा ना हां तो यह आप कर ले जाओगे ठीक है उसके बाद अगर इसमें कोई डाउट है तो आपनी संकोच बता दो हां राज देखो किसका फोन आ रहा है उसी का है क्या क्या पूछने के लिए करी देखो बोलो जा उदर बोलो तो यह समझ गया आप लोग देखो आप क्या हो गई है pd upon do क्या जाएगा pd upon do ठीक है इतना हो गया यह हो गया आपका उस थेओरम के अकॉर्डिंग ठीक है आप देखो क्या करोगे यह यह हो गया ना पराबर हो गया यह क्यूं हो गया बाई रीजन भी तो लिखोगे ना आप कोई श्टक में लिखोगे बीपीटी थेओरम से यह समीकराण एक बन गया यह रीजन लिख दो नीचे बाई बीपीटी थेओरम नहीं तो हिंदी मीडियम वाले लिख लें हिंदी मीडियम वाले का लिखेंगे आधार भूत समानुपातिका बहुत ही सीरेसली इसके दो पार्ट थे पी ओ क्यों मैंने पूरा कर लिया अब इधर साइड चलेंगे अभी तो हम लेप्ट साइड थे इधर पी ओ आर बन रहा है ना वैसे ही तिरभूज इधर भी बनेगा एक पार्ट देखो जैसे मैंने इधर बनाया था यह रेखा भी कर देंगे तो ऐसे उधर साइड का बनाओगे तो कुछ अलग तरह से द्रिश से बनेगा देखो मैं चीतर बना देता हूं साइड में उसी जगा पर है अब देखिए से त्रेंगल में हम लोग चलेंगे जो बच्चे इसको नहीं लिखे थे वीडियो को थोड़ा सा बैग करें उनको फिर दिख जाएगा टेंसर नहीं लेंगे कि अम मिटा दियां बीडियो पीछे आगे होता है ना है ना थोड़ा सा बैड़ कर लो 30 सिकेंट वे बहले से झाएगा लिख लो चलो देखो अब यह पी ओ आर में जको पी ओ आर बनाएंगे तो उधर को तेड़ा हो जाएगा अभी मैंने ट्रेंगल बनाया था अगर उसको दयान से बान करके तो वह इधर को टेड़ा था क्योंकि मैंने पी ओ क्यू को बनाया थ्यब hi तक ना तो इसमें क्या करोगे भाई इसको सीधा करोगे तो यह भी वैसे बनेगा तो इसमें भी वही पर्मिय लगाओगे बीपीटी थेोरम वाली तो यह हो जाएगा पी एपान इओ ठीक है पी इपान इओ देखो चाहे तो इसको लेकिन यार इओ कहां से हो गया वही इदर क्यों था इदर ओ था ना हाँ ठीक है ठीक है गुड है तो इसको ऐसे कर लोगे उसके बाद देखो इसमें एक चीज और भी होगा मुझे कुछ गड़बर लग रहा है वह चीज मैं आपको बता रहा हूं ध्यान से देखो देखो एक चुली इसमें थोड़ा मिस्टेक हुआ सुरी उसके लिए पता है क्या है मैंने नाम करण में गलबड़ कर दिया इतर देखो गलती कहा हुआ है यह हम इधर वाला तिरभुज ले रहे ना भाई तो यह पीडी है नहां पर डी अफ है और हमने एफ लिख दिया था यहां पर डी है इधर वाले के लिए यह लेकिन इधर वाले के लिए इधर डी है लेकिन इधर डी अफ है तो वह नाम जो है यह वाला ना वो डी अफ रहेगा ठीक है इत्ता वालग होगा ना इंते एक बहुंजा रहा है यह अब आपको कंफ्यूजन नहों इसलिए इस ट्राइंगल को मैंने सीधा करके यहां बना दिया है आपको समझाने के लिए तो यह डी ऐसे हो जाएगा बोलो ऐसे हो जाएगा और जो मैंने आपको अधार भूतस का पर्में बताया था यह पी डी अपान डीयो यह होगा ना इधर से अगर हम गिनेंगे तो पी एफ आपान यह फ आर है ना भाई यह होगा ना यह बराबर अजिन्य आपके लिए triangle फिरसे सीधा करके बनाया था बाकी वह मरीन ट्रैंगल वही है वह आपको बनाना नहीं एकल्भ में मैं आपको समझा नहीं के लिए बनाया committee न है नहीं समझ में आता उसको रॉप में बनाले ना लेकिन उसको वह नई बनाना कॉफी में ठीक है तो यह हो जाएका क्या पी एफ इधर से हम लेंगे ठीक है यह पूरा मिटा दो उधर साइट से लेंगे या इधर से लेंगे मतलब तो ही हुआ ठीक है तो चाहे इसको इधर से लिखो या उधर से लिखो उधर से लिखेंगे तो हमारा फायदा है फायदा का है वो मैं बताऊंगा देखो फायदा यह है कि जो अभी question number 5 आया था पहला समीकरण अभी उसको आप बैक करके देखो यह समीकरण 2 बन गया उसमें भी बच्चा यह PD upon DO आया था आया था ना मैं समीकरण नंबर एक यहां पर आपको दिखाना चाहूंगा आप लोग देखो फिर से समीकरण 1 हमारा आया था अभी अभी मैंने मिटा दिया PE upon EQ बराबर यह आया था PD upon DO दो ने वह समीकरण पिर से नहीं लिकोगे उतना ही लिखने के बाद अगे लिखंगे यह तो मैं आपको दिखाने के लिए लिखा रहा हूं ठीक है अब नीचे आप लिखोगे में समीकरण 1 वा 2 से देखो भैइं matière जो को अगर आप हम लिख सकते हैं क्या मैं पहला समीकरण यह है तो हम पहला समीकरंड का जो भी इसको पहला लिखेंगे तो PE upon EQ लिको PE upon EQ यह बराबर होगा PF upon FR के यह फिर RF के और अगर देखो तो हमें सरबंसम क्या करना है बईया बन गया काम आपने वह पीटी थेورम पढ़ा था अधार भूतिका परिमिये वो क्या कहता है कि अगर कोई तिर्भूज ऐसे बना है उसमें किसी भूजा को बेशमान के कोई ऐसे रेखा समांतर खींच देते हो तो यह भूजा जो है अभी भी मैंने दिखाया था इस्टार्टिंग में पी एपान एक्यू बराबर पी एफ अफ समान एफ आर होता है कब होता है जब किसी तिर्भूज में किसी बूजय के समांतर कोई रेखा की जाए ताबो इसका मतलब अगर यह सिद्ध हो जाता है तो आप लिख सकते हो क्या से नीचे लिख सकते ओ आता फैर चाहां ऑपाए अगर और यह समांतर होगा क्यू आरके है यहां चाहिए सबस्क्राइब लिखो वह समझने वाले समझ जाएंगे उप्रोक्त इस्थिती बीपीटी यह बीपीटी लिखना थोड़ा आसान होता है वैसे लिखोंगे क्या बोलते हैं आधार बूती का आधार बूत समान उपाती की परमिय का बहुत बड़ा हो जाता है तो बीपीटी लिख दोगे अच्छा रहेगा बीपीटी परमिय की है बस हो गया है इस प्रूब्ड लिख दो इती सिद्धम इसको तुम लोग लाश्ट में क्या करोगी जाम मैं ऐसे गोला करके बलेक पैंसे घेर देना लिख देना अताहसिद्ध हुआ उन सा है पता है अकृति 6.2 में ऐसा आपकी बुक में कुश्चन दिया इसलिए मैंने लिखा है यह आपकी आकृति है 6.2 जो भी समझे इसमें कह रहा है कि क्रमसा इसमें क्रमसा ओपी ओक्यू और पर इस्थित बिंदू ABC ध्यान से देखो इसमें क्रमसा ओपी ओपी मतलब ये और ओक्यू क को मतलब ये और OR का मतलब ये इन पे इस्थितू बिंदू कौन कौन से क्रमसा देखो बच्चा कह रहा है क्रमसा क्रमसा का मतलब ये है कि OP पर A और OQ पर B और OC पर C ठीक है देख लो तो ऐसे हैं भी O P अगर हम बात करें तो इसपे देखो A है अगर O Q की बात करें तो इसपे देखो A B है और अगर O C की बात करें O C तो इसपे देखो, ओ स्वरी O C नहीं O R O R इसपे बिंदू C है यह है ना, करा यह बिंदू इस परकार से है कि A B P Q के parallel है, समानतर है यह जो यह बुजा A B है छोटा वाला अंदर में वो P Q की क्या है, parallel है इसी तरह से कहरा, जो P R है उसके समानतर यह दूसरा वाला बीच वाला A C है तो इसमें कहरा, अगर यह इसके बराबर समानतर है और यह इसके समानतर है तो फिर तुम क्या इसको, यानि Q R को बीची के समानतर सिद्ध नहीं कर सकते हो क्या वही तो करना है, चली करते है सलूशन स्टार्ट होता है यहां से यहां पर लिखोगे हल हल में लिखोगे given हिंदी मीडिया मारे लिखेंगे दिया है given और दिया है क्या दिया भई, यह हमें दिया है AB Parallel PQ इसको आप लिखो AB AB Parallel PQ यह दिया है AC Parallel PR यह भी दिया है AC Parallel PR given, ओके यह हमें दिया है, अब हम क्या करेंगे, देखो, हमने पढ़ाया BPT Theorem, आपको पढ़ाया थे Health Theorem, जानते हो ना अब हम यह इधर साइड का यह हिस्सा लेंगे कहां से, यह यहां से हम यह पूरा हिस्सा निकाल लेंगे इधर वाला यह BQ वाला यह निकाल लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, इनको BPT Theorem लगा करके सिद्ध कर देंगे, और भईया अगर इनको और इनको इधर लगा देंगे तो ये अपने आप बराबर हो जाएगा देखो कैसे अगर इसमें से बच्चा आप पो ये तिरभुज ले लो कौन-कौन सा O, P, Q O, P, Q तो इनका इस्ट्रेक्चर कुछ ऐसे बनेगा नीचे साइड में देख लो समझाने के लिए मैं बना रहा हूँ बागी आप मिटा सकते हो, चलो समझाने के लिए मैं बना रहा हूँ इनका इस्ट्रेक्चर बाबु कुछ ऐसे बनेगा भाई बोलो ऐसे बनेगा ना इनका structure कुछ ऐसे बनेगा लेकिन आपको थोड़ा सा इसमें गड़बड लग रहा होगा बट ये कुछ ऐसे ही बनेगे अभी मुझे कुछ क्लियर करने दो थोड़ा मुझे गड़बड लग रहा है थोड़ा फरुक जाओ देखो इसमें figure में थोड़ा mistake है ये figure में क्या ना यह जो O है ये पीचो पीच में यहां आकर कैसे मिल रहा है यह यह है यहां पर O है तब जाके मिलेगा ना में में चीज अब यह जो हमारा इधर साइड में बट रहा है ये इतने में ही नहीं बटेगा भाया यह थोड़ा सा औ और पार्ट में बटेगा वह मैं आपको दिखा रहा हूं कैसे निकलेगा धान दो बेखो अब आप इन चीत्रों पर धान दो बाकी चीजे छोड़ दो सिर्फ फिगर पर धान दो हम तिर्भूज लेंगे बटा देखो क्या तिर्भूज लेंगे धान देना O P Q मतला मैंने ऐब बाढ़ा Alex만 का एदर दख़िया कि उन्य बोले हम इसको कम समय यह बदैने इसने मेर्द की शेटो पी ऊपया है जैसे इसमें से निकाल के इसको वेरे सा पार सा थे क्या किया आइसे पकड़ किसको सीधा कर दिया जितना है सीधा करेंगे तो ऐसे बन जाए गई है समझो जो भुजा यह पी क्यू वाली है लंभी वाली यह देखो पैरलल है यह नीचे आ जाएगी ने को उठा के भाई कोची जगर मालों उल्टा है उसको उठा तो यह ऐसे हो जाएगा पीक्यू नीचे आजएगा एब देखो पीक्यू केक है पारलल है तो यह से हो जाए और ऑपको थैसे और में अधार होगे अगर नहीं देखेंगे कमेंट करना मैं आपको दिखा दूँगा आप चलो आगी कहानी देखो क्या होता है देहां दो बहुत ही प्यार से गजो अचमा इसमें नहीं थे अबंपर लीखेंगे ठीक है अब छोड़ीन काुपर लिखेंगे लिखो यहां 1 अपर तिरहिचिंगे की कोल सोगा में ओन्रेख ही इसमें क्या लीट गदो वी परमिय से इसमें अगर बीपीटी परमिय लगाएंगे तो जैसा कि हमने पढ़ा था कि अगर कोई तिर्भुज में किसी भी एक रेखा के सा मंतर कोई रेखा की दी जाए तो जो बीच वाली खींची हुई रेखा है वह उस तिर्भुज को इधर की जो बुजाएं है उधर की युजाओं के अनुपात में बाठती है ऐसे सिखाया था ना था देखो यह हो जाएगा बच्चा ओए अपान एपी इसके कर दी किया हो जाएगा ऑप एप्वान एपी इक्वल यह दूसरी तरफ की साइडों के नुपात के बराबर होगा यानि ओभी अपान भी क्यू हो ज ना सकते हो ठीक है यह समय करना हो गया इसी तरह से जैसे मैंने इधर से लिया था वैसे इतने से तो काम चलने वाला नहीं है यह भी और भी चीज़ें कह रहा था AB PQ के समांतर है इनकी सारी काने मैंने निप्टा दिया लेकिन अभी यह कह रहा AC PR के समांतर है जैसे इधर AB PQ के समांतर था वैसे इधर वाला AC PR के समांतर है तो बच्चा इसको भी काट के निकालोगे ऐसे अलग करोगे ठीक है जैसे मैंने इसको किया है तो अब मैं इसको तो तिर्भूज O-P-R में B-P-T परमे से, देखो O-P-R का मतलब समझो, यह तिर्भूज यहां से, O-P-R, यहनि अगर इसको तुम काटोगे, फिर बना के दिखाऊ, O-P-R, इसको काटोगे तो इसका यह पाट ऐसे निकल क्या लग हो जाएगा, तो इसमें भी वही हो जाएगा, O O-C upon O-R, ऐसे तो कुछ बनेगा न, बना के देखो क्या बनेगा, इधर साइड से बनाओगे, O-A upon A-P बनेगा, और इधर साइड वाला वही O-C upon O-R बनेगा, तो लिखो, इधर से बनाओ न, O-A upon A-P, जल्द लिखो, O-A upon A-P, जो बच्चे इसके पीछे के वीडियो नही पे सारे वीडियो है, यह होगे, यह O-C upon O-R के बराबर होंगे, O-C upon O-R, जैसे मने उसको एक्स्प्लेइन किया था, चैसे चित्र को बाल बांट बांट के अलग अलग न, यह लिख लो, यह आपके equation number second हो गए, यह क्या होगे बच्चा, equation number second, यहाँ पे अगर आप एक second से, समी करण first verse second से, अगर हमारे यह left side equal है, तो right side भी equal होंगे, तो इनको हम लिख सकते हैं, O-B upon B-Q, इनको equal कर सकते हैं, O-C upon O-R के, अब यहाँ से अगर आप ध्यान दो, जो भी हमारी यहाँ पे कहानी लिखी गई, इनको ध्यान दो, अगर O-B, यह O-B और B-Q, यह बराबर है, O-C और O-R के बराबर है बच्चा, तो क्या हुआ फिर यह, O-R नहीं यह C-R होगा यार, यहाँ पे कुछ मैंने गड़बड किया था क्या, यह O-R नहीं यह C-R होगा, देखो कैसे, यह O-C upon यह C-R होगा न, O-R तो फिर तो देखो, हम सबी Thelth theorem जानते हैं, BPT theorem जिसे बोलते हैं, उसके according, अगर इनकी जो भुजाओं का अनुपात है, उधर के बराबर है, तो यह भुजाए समानतर होंगी, तो अब नीचे लिख सकते हो, क्या, आता BC, इसके नीचे space है कि नहीं मुझे दिखने गा है, है ना होगा, होगा, लिखो, क्योंकि उपरोक्त परमिये, उपरोक्त इस्थिती, BPT theorem से आती है, ठीक है, लिख दो रेजन अगर कहा जाए तो, क्योंकि उपरोक्त इस्थिती, उपरोक्त इस्थिती, BPT परमिये से आती है, वीपीटी परमिया से आती है बस सिद्ध हो गया इतना ही करना था प्रूब करना था हो गया कितना असान है आप लोग जल्दी से इनको लिख लीजिए स्क्रिंसार्ट ले लिजिए 6.2 में आपके टोटल 10 कुश्चन है टैन में से आठ और दस हम बताएंगे नाइन वाला आप लोग होमक करोगे ठीक है खुद से भी कोशिस करनी चाहिए कुश्चन क्या कहता है प्रशन क्या कहता है परमिय संख्य 6.2 का परियोग करते हुए सिद कि मतलब समझो कुलमिला करना क्या है इन का कहने का यहमें कि जैसे मानलो a.b.c. एक ट्राइंगल है तो सच्चन की मद्ध बिजाओं के मद्ध का मिलाने वाले रेखा है यानि simplemente केbahn minder इनको मिला रही दो इसका मद्द बिंदू D है A B का और A C का मद्द बिंदू E है इनको मिलाने वाले जो रेखा है कहरा कि तीसरी बुजा के समांतर होती है अर्थाद D E समांतर होगी B C के यह हमें प्रूब करना है यह हमने B P T थेयोरम में किया है इसमें और लिखा है आगे ब्रेकर्ट में याद कीजिए आप काग्छा 9 में इसको कर चुके है है न क्लिए है? चलो अब देखते हैं क्या होगा इसमें समझने की कोसिस करो आप लोगा देखो बच्चा इसमें बहुत सारी चीजें हमें पता है वो क्या पता है? अगर ये जैसे कंडिसन बता रहा है तो BPT थोरम से अगर हम देखे थे इसमें हमें बहुत सारी चीजें दी गई है वो क्या दी गई है? ये AD ये DB के बराबर है बराबर क्यों है? क्योंकि कहरा ये मद्धबिन्दू को मिलाने वाली देखा यानि ये पहले कहरा क्योंकि में चीपा है कि AB का जो मद्धबिन्दू है वो D है है न? तो AB का अगर मद्धबिन्दू D है बच्चा तो AD और BD आपस में बराबर होंगी तो आप इन्हें क्या लिख सकते हो? इधर साइड में आगे लिखो फटा फट जल्दी से लिखो यहाँ पर हम लिख सकते है AD इक्वल DB ठीक है? इतने में कोई प्राबलम नहीं न? AD ये DB के बराबर है ठीक है? No problem, no tension ओके? चलो तो इसमें तुम एक काम कर सकते हो बच्चा वो ये है कि चाहे को AD को DB के बराबर करो और चाहे तुम इसमें एक काम कर लो AD अपान DV इक्वल का 1 कर लो ठीक है? ये भी हो सकता है इसको एक वैसे नमबर फट बान लो ठीक है? इसमें कोई दिक्कत नहीं न? आप समझे मैंने इधर साइड का हिसाब किया AD DB के बराबर किया तो मैंने एक क्वेशन नमबर फट बनाया अब इधर भी ऐसे चलो तो AE AE EC के बराबर होगी क्योंकि अगर E मद्ध बिंदू है AC का तो ये आधा-धा पार्ट में बाट रही है तो इसे आप लिख सकते हो AE बराबर EC लिखो इसी परकार AE बराबर EC यानि AE बराबर EC बराबर 1 ठीक है 1 का है यार 1 तो उपर होगा न है 2 हो जाएगा ओ स्वरी हाँ हाँ ये तो ठीक है 1 हो जाएगा ये ठीक है इसमें कोई लफ़डा नहीं न न बच्चा आप देखो समझो ये समी करण 2 हो गया अब समझने की आप लोग कोशिस करो अगर आप ECOSION नमबर 5 टान सीकेंड देखो तो इसमें LHS इक्वल है इधर 1 है दोनों में तो अगर LHS इक्वल है तो हम लिख सकते हैं कि इसका RHS भी इक्वल होगा समी करण 1 वा 2 से देखो समझने की कोशिस करो इक्वल से नमबर 5 टान सीकेंड से हम लिख सकते हैं AD अपान डीवी लिखो बच्चा AD अपान डीवी इक्वल A E समझने की कोशिस करो आप प्यार से देखो लिखो A E अपान कौन सा EC ठीक है नो प्राब्लम EC यह हो जाएंगे आपके बराबर और अगर यह बराबर हो गए तो तो फिर क्या अगर यह बराबर हो गए आपने BPT theorem पढ़ा होगा ठेल्स परमिये जिसे बोलते हैं अब नीचे आप लिख सकते हो इसलिए या अता हाँ अता हाँ D E D E Parallel BC Parallel BC Breakout में लिख दो BPT परमिये से ठीक है BPT परमिये से BPT परमिये मैंने पढ़ा है नई समझ में आता आप YouTube पर सर्च कर ले न BPT थे और मिल जाएगा इसका क्या मतलब होता समझ जाओगे तो यह प्रूब होगे जो भी करना था कह रहा कि एक चतुरभूज मतलब Quadratral जिसका नाम है ABCD ठीक है तो यह रहा कि बिकर्ड यानि चतुरभूज के जो बिकर्ड है Diagonal परस पर बिंदू ओपर इस परकार परतिछेदित करते हैं परतिछेदित का मतलब होता Intersect करते हैं B-sect नहीं Intersect करते हैं कि A-O upon B-O है एसे परतिछेदिति करते हैं कि A-O B-O के बराबर है C-O D-O के बराबर है यानि ये C-O जो है वो D-O के बराबर है ये कुछ इस तरह से बन रहा है कुछ समंझ में आब को? नहीं देखो अब इस समंझ में आएगा ठीक है इसका मतलब कहने का यहे है कि यह दोनों जो यह तिर्भुज बन रहा है और परकार से संदुबाहू की तरह बन रहे है यह बुजा बराबर है यह बराबर है कि नहीं नहीं बराबर नहीं है चलो, अब यहां से कुछ नहीं समझ में आएगा लेकिन अभी जो आगे लिखोंगा वो समझ में आएगा यहाँ पे लिखो दिया है हमें गिवन है AO upon BO अभी देखो आपको सब समझ में आएगा CO upon DO यह दिया ना बच्चा यह दिया है अच्छा आप गेस करो अगर इनका आप cross multiple करोगे तो यह AO into B DO और BO into CO हो जाएगा यहनी इसके माध्यम से तुम क्या लिख सकते हो इसके माध्यम से AO CO को नीचे उपर लिख सकते हो यहनी हम लिख सकते हैं AO upon CO बॉलो लिख सकते हैं कि नहीं भाई cross multiple करोगे तुम आजायागा ना उसके बाद इसको क्या लिख सकते हो तो फिर इस हिसाब से अगर इधर इसका cross multiple करोगे, इसका इधर करोगे, तो वो भी उधर जाएगा, बटे में हो जाएगा, यानि वो बी-ओ अपान डी-ओ कर सकते हैं इसको, यह लो बी-ओ अपान यह डी-ओ हो गया, अब लेकिन इसमें बहुत चीजे मिल रहा है, वो क्या मि आते हैं, लेको breakout में यह हो सकता है, इसमें मैंने कुछ किया नहीं हो सकता है, मैंने केवल serial change किये बस, ठीक है, चलो, अब देखो क्या करोगे आप, इसमें हमें सिद्ध क्या करना है, यह तो दिया है, लेको, सिद्ध करना है, इंग्लिस में लिखेंगे to prove, to prove, to prove क्या, हिंदी में लिखेंगे, ABCD, मतलब यह जो दिया गया है, ABCD, वो एक समलंब है, यहाँ पर देखो, यही दिखाना है, दरसाइए मतलब prove कीजिए, लेको सिद्ध करना है, ABCD, एक समलंब है, समलंब है, मतलब, ट्रेफिजियम है, ओके, चलो, इतना कर लिए बच्चा, देखो, अब एक काम करोगे आप, एक काम आप यह करोगे, यहाँ पर AB, जो है, वो CD के समानतर है, AB, CD के समानतर है, भाई, ट्रेफिजियम है, तो ऐसे भी या वैसे दिख भी रहा आपको, इसमें कुछ कहना नहीं है, आप यहाँ पर नीचे लिख सकते हो, AB, Parallel, CD, ठीक है, आप द इसको परतिछे दिख करता हुआ, आप एक बिंदू खींचोगे, जो कि लगबख बीच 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 बिंदू पर ही होना चाहिए, मेरा जो है, यह थोड़ा सा अजीब टाइप का बना, इस वज़ा फे बीच बीच के थोड़ा उधर चला जा जा रहा है, तो एक परकार से जान लो, यह EF होगा, जो कि लगबख बीच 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 पर काटेगा, यह माल लो इसका मद्ध बिंदू होगा, बस तुम इतना माल लो, ठीक है, यह समझ गए, लिकिन यह तो छोड़ो, अब A, B, EF के समांतर होगी, और CD के समांतर होगी, तो नीचे हम लिख सकते ह हाफर, पहले लिखो रचना, यह का इंस्ट्रक्शन लिखो, ठीक है, ठीक लिए, हो गया, लिख लो चाहिए, इसमें, A, D, के मद्ध बिंदू को, B, C, के मद्ध बिंदू से मिला जिसका नाम, EF रखा, ठीक है, उसके बाद आगे आप लिख सकते हो, A, B, समांतर, EF, समां सीधी कर दो, मतलब एक हो, ठीक है, अब चलो देखो, अब हमारे पास कई सारी संभावना यहां पर हो गई, चित्र में थोड़ा सही कर लेता हूं, फिकर थोड़ा गंदा लग रहा है, मुझे मतलब उस हिसाब से नहीं बना है, मैं चित्र थोड़ा सही कर रहा हूं, चली र में चलेंगे, ठीक है, कौन को तिर्भूज, A, C, D, यानि इधर का जितना ट्रेंगल है, इसमें लेंगे, अब नीचे आप लिखो प्रूफ, या फिर मतलब जो भी सिद्ध करना है, ठीक है, वह हम करने चलता है, उपत्ती जैसे लिखते हैं, फिर हिंदी में इंग्लिस में देखो बच्चा, A, C, D, अगर तुम A, C और D लोगे, तो इसमें एक चीज आपको मिल रहा है, अगर मैं इसको अलग करके आपको दिखा दूँ तो हमें लगता ज्यादा बहतर आपको समझ में आएगा न, अलग कर दूँ, देखो, समझने के लिए मैं इधर साइड में अल यहां पर O है, क्योंकि मुझे इतना ही निकालना है, A, C, D, यह, अलग करूँगो तो मैं ऐसे निकलेगा, इसका इतना निकल गया, ठीक है, और हाँ, एक बात इसमें यह भी है, यह बीच में ऐसे लाइनिंग गई है, तो यह भी ऐसे दिखेगी, लेकिन हमें इससे कोई मतल रही, वो BPT theorem के according बन रही, बन रही न, कि एक भुजा के समानतर कोई एक दूसरी रेखा है, तो तुम क्या लिखोगे, यहां पर लिखो, A, C, D में, O, E, समानतर, C, D, लिखो, O, E, Parallel, C, D, ओके, इतना लिख लो, चुकि नीचे जगा मुझे कम लग रही है, अभी जगा ह है काफी न, ठीक है, इतना लिख लिया, चलो, गुड, अब आप एक काम करोगे, आप एक काम क्या करोगे, लिखो, A, E, अपान, E, D, नीचे लिखो, नीचे दिख रहा है, पूरा दिख रहा है, A, E, अपान, E, D, इक्वल, A, O, अपान, O, C, A, O, अपान, O, C, कुछ लोग पर मियें से ठीक है बीपीटी पर मिये इतना हो गया यह भी पीटी पर रहलेंगे लिंक में दो जाएगी वीडियो की ठीक है उके चलो यह हो गए आपके फैस्ट रंगल से इनको कोई सनंबर क्वां सकते हो यह आपके सम्मे करण मरे एक हो गए अब इसी तरह से हम जैसे ही ति बुझ और निकालेंगी और फिर उसमें भी करेंगे दो बन जाएंगे फिर इसको प्रूब कर सकते आसानी से इसको लिख लीजिए चुकि मुझे मिटाना पड़ेगा लग रहा है इसको एरेज करना पड़ेगा तो आप जल्दी से स्क्रीन साट ले लो वीडियो करो करके फिर BCD अगर आप ट्रेंगल लोगे तो कुछ इस तरह दिखेगा आपको इंटरफेस इफिले मैंने इसमें से निकाल के इधर आपको यह समझने के लिए दिखाया इसको आपको नहीं बनाना है ठीक है मतलब हम BCD ले रहे हैं तो हमारा कुछ इतना बनेगा जिसमें हमें O और F का अगर यह ऐसे situation बनती है तो हम जानते हैं भी PT theorem से यह OB upon DO और VF upon CF ऐसा आप कर सकते हो न तो लिखो BF upon CF जाए इसको पहले लिख लो VF upon CF equal इधर वाला जो है OB और OD ठीक है यह OB upon OD यह आपका equation number second हो जाएगा तो मैंने ऐसा इसलिए लिखा है यह BF CF को पहले ही फिले लिखा चुकि इधर सके साइड equal हो जाएंगे बाकि आप उसको पहले इसको बाद में लिखो तब भी वह मतलब हुआ ठीक है इतना उतार लो यह आपका equation number second हो गया बच्चा अब ही मैं first number equation आपके सामने ला रहा हूं अब फिर हम compare करेंगे दोनों की ठीक है चलो जल्दी इतना लेख लो बहुत जल्दी करो अब देखिए आपको यहां पर कुछ समझने वाली बात है बहुत इमांदारी से समझना तभी समझ में आएगा बच्चा देखो हमारा जो equation number second है इतना आ रहा है वह आपको दिख रहा है equation number first बेटा यह आया था ठीक है AE upon ED equal AO upon OC यह आया था लेकिन हमें starting question में given है AO upon BO और CO upon DO यह हमें पहले से दिया है और हमने इसमें अभी कोछ changing किया था AO upon CO और BO upon DO इसको हम कर सकते हैं इसलिए किये थे जिससे आगे हमारे लिए help मिल सके तो इसके according जो दिया है नीचे देखो मैंने लिखा ना given इसके according कर हम यहां देखें तो क्या बराबर होगा आपका सोचो AO OC इसमें भी है OC बोलो या CO बोलो मतलब हो ही है इसमें भी AO upon CO या OC इसमें भी है तो हम एक काम कर सकते हैं AE upon ED कर सकते हैं इसको BO DO के बराबर कर सकते हैं क्यों करेंगे क्योंकि हमारा equation number first एक नए रूप में आ जाएग मतलब कुछ मिलावाट इसमें मतलब इसकी जैसे यह हो जाएगा देखो इसे हम लिख सकते हैं AE upon ED और बच्चा इसको बराबर तुम कर दोगे किसके यह जो बराबर है BO upon DO से ठीक है यह आपका समीकरण 1 का नया रूप बन जाएगा ठीक है समीकरण 1 का new version बन जाएगा यह इ देखो इसका जो RHS है BO upon OD इसमें भी देखो BO upon OD है कि नहीं है ना यह मत सोचना उसमें DO पहले है वो बाद में आप AB या BA लिख सकते हो कोई effect नहीं पड़ता ठीक है तो आप नीचे लिखोगे समीकरण 1 यहां पर लिखो समीकरण 1 वा 2 से समीकरण 1 वा 2 से हम compare अगर करेंगे बच्चा इसमें भी हमारे RHS equal है तो LHS बराबर कर सकते हैं तो हम VF upon CF equal AE upon ED कर सकते हैं तो तुम यहां पर एक काम कर सकते हो VF upon CF equal AD oh sorry वो AE upon ED आप कर सकते हो ठीक है यह आपने कर लिया इसमें करना क्या था इसमें यह कह रहा था अगर यह स्थिती बनती है तो इसको प्रूब करो एक समलम्ब है समलम्ब का मतलब होता जिसकी यह दोनों साइड जो है वो समांतर होती है और यह समांतर नहीं होती है यह यह हो गया यह कंडिशन कब बनती है देखो BF कहां गया यह BF upon CF और AE upon ED देखो बन रहा ना BPT theorem का पूरा नियम बन रहा है कि नहीं बन रहा है उस तरह से नीचे जाके प्रूब हो गया ना लाश्ट वाला जो इक वैसन नीचे बन रहा है तो अब नीचे तुम क्या लिख सक करते जाओ ठीक है इतना सब कुछ करने के बाद यह जो मैं साइड में दिखाया हूं यह आपको समझाने के लिए दिखाया हूं जो घे रहा हूं इतना इसको आपको लिखना है जरूरी नहीं कोई ठीक है तो इतना आप लिख लोगे उसको कुछ नहीं लिखना है केबल समझ उसको लिखना नहीं था मैं समझाने के लिए उदर साइड वाला बताया हूँ इतना आपको कांपी में कहीं भी फेयर साइड में नहीं लिखना समझना है कहीं बगल में लिख लेना यहां तक करोगे इसके बाद आप यहां लिख सकते हो आता ए पी पैरलल टू यह सी डी ठीक ह है और जब दो भुझाएं यही तो समानतर हो रही हुराइं यहां ठीक है जब दो भुझाएं समानतर हो जाएंगी तो यह क्या हो गया सम्मलंब का एक minimum requirement यह पूरा हो गई यह सिद्ध हो जाएगा नीचे लिख दो अता सिद्ध हुआ ABCD एक समलंभ है अता सिद्ध हुआ ABCD एक समलंभ है तो भाईया आपका यह exercise 6.2 इंड हो गया इसमें कि सारे कोश्चन मैंने करवा दिये exercise 6.3 है वो निर्भार एक इस पर पता है समरूपता पर इधर साइड ध्यान से देखो यह समरूपता मतलब होता है similarity यह इसी पर सारा concept है इसमें तो सबसे पहले हम आपको समरूपता कैसे पहचानते हैं similarity कैसे जानते हैं इसके बारे में बता देए उसके बाद फिर हम आगे बात करेंगे ठीक है तो बहुत ही ध्यान से देखिए सम्रूपता कि जो कुछ सर्टे हैं वो मैं आपको कहा पर दिखाऊ और जिसमें पहली स्टूपा लिए क्योई पहली सर्थ है कि उनके संगत को bиса क्रस्पॉंडिंग बौलते हैं और यह मैंभी क्लियर कर zeros देहां देना उनकी संगत गुजाएं यह कही अनुपात में हो वतलग क्यों समानुपाती हो यह दोनों चीजी होनी चाहिए पहले तो आप यह वर्ट समझो कि संगत क्या होता है आप समझें कि कोसिस करिए अगर कोई अब ध्यान देना अगर मैं आपसे बोलूं कि ट्रैंगल ए वी सी ट्रैंगल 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 इसका मतलब आप समझू पहले अब संगत का गया मतलब है जैसे कह रहा कि उनके संगत कौन बराबर हो उनके संगत कौन बराबर हो अब मैं आपसे पहुंचूं कि बच्चा यह बताओ एंगल ए एंगल ए का संगत कौन क्या होगा तो भई एंगल ए का संगत कौन उसमें होगा दूसरे वाले फिगर में लेकिन कैसे बैचान होगे देख दूसरे वाले के first letter के संगत है यानि कि जो कोण A है वो कोण P के संगत है और कोण P, कोण A के क्या है संगत है मतलब की corresponding है अब आप इन चीजों को समझने की कोशिस करो अच्छे से कायशे होते हैं देखो आगे बात करें तो बच्छा कोण A, कोण A का संगत कौन है कोण P है ये बात ध्यान दे रहा समझने की कोशिस करो और अगर हम बात करें कोण B अब देखाए एंगल B एंगल B का संगत क्या है इसका corresponding क्या है इसमें देखो ये B क्या है इसमें दूसरे नंबर पे है इसमें सिकन लेटर क्या क्यों है तो इस B का जो corresponding है वो ये है क्यों है ठीक है समझ में आरेने चीजे कोई confusion नहीं होनी चाहिए अब चाध्यान से समझे लो और अगर हम बात करें C की तो C का R हो जाएगा ये हो गए संगत कौन ठीक है आप समझ गे रहा यानि कि एंगल A का corresponding angle B एंगल B का corresponding angle Q एंड एंगल R का corresponding angle C ये है संगत कौन ठीक है तो पहली condition है संगत कौन बराबर होने चाहिए दूसरी है उनकी संगत बुजाए एक ही अनुपात में होनी चाहिए इसको आप लोग note down कर लो उसके बाद हम बात करते हैं corresponding side की संगत बुजाए देखो यहाँ पर है न संगत बुजाए एक ही अनुपात में होनी चाहिए मतलब समानुपाती होनी चाहिए तो हम इनकी बात करते हैं चलिए इसको हम मिटा देते हैं कोण की बात खतम हो गई अब हम चलते हैं corresponding side पर संगत बुजाए पर चलो बच्चा देखो आप समाझेने की कोशिस करिए आप लोग जैसे अगर हम बात करें बुजा AB बुजा AB की संगत क्या होगी तो आप इसमें देखो AB AB मतलब first or second later इसमें क्या है क्या होगी तो हम कह सकते हैं AB की जो संगत बुजा बच्चा वो क्या है PQ है और आगे आगे अगे अगर इसमें बात करें दूसरी side मालो चलो BC BC का मतलब यह हुआ यह हुआ यह फाइस लेटर छोड़के तो इसमें भी क्या दोरोगे आप फाइस लेटर छोड़के यह BC BC का क्या हुआ QR यह आप कह सकते हो इस BC का जो क्रस्कॉंडिंग है वो क्या है QR है QR मतलब मुदर साइड है आप ठेक रहे है ना इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होने चाहिए यह BC का मजाएगा QR इसी तरह से आप AC का करोगे तो बच्चा AC मतलब फाइस लेटर और लाइस लेटर यानि पी यार मतलब यह बजाएगा ठीक है तो आप कह सकते हो AC क्या बजाएगा PR यह संगत बुजाएं आप समझ गया ना संगत बुजा क्या होती संगत क्या होते हैं इसी को कोई डाउट है तो बताओ जल्दी से चलो फटा फट लिखलो भई जो भी नए साथी जुड़े है चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस करें और जो पुराने साथी है वो भी क्लास को लाइक करें और लाइक तो भई हर कोई करेगा नहीं पु करें उनके संगत कोण बराबर होगे तो जैसे की एक्जामपल देख लो अगर ट्रेंगल एबी सी है और दूफरा ट्रेंगल पी क्यू आर है अगर यहां पर एंगल एकी वालू फोटी डिग लिए बीका 90 अनब पे डिग लिए तो अगर हम करेंगल की बात करें तो एंगल यह दोनों समरूप तब होंगे सिमलर तब होंगे जब एंगल एंगल पी के बराबर होगा है तो अगर आप यहां ध्यान दो तो एंगल एंगल पी के बराबर है दोनों 40 है है अगर एंगल वी की बात करें तो बच्चा एंगल वी एंगल क्यू के बराबर है करिस्पांडिं इस तरह से अगर आप देखो तो दो आप इन दोनों से भी प्रूब कर सकते हो यह दोनों जो ट्राइंगल दिये गया है यह सिमलर है और लिखो कि रीजन क्या है रीजन अगर दोनों को जोड़ोंके तो 130 होगा मतलब यह पचास आएगा क्योंकि सबी कोनों का योगपल एक्सोच सी होना चाहिए वाने टीफ जादा नहीं होना चाहिए तो ये पचास आएगा ये भी पचास आएगा आप चाहो तो तिरपले भी कर सकते हो निकाल के उनके मान लेकिन जो भी दिया मैंने उसके कोडिंग किया ये हो गया फास्टेव करा कि उनकी संकत हो जाए एक ही इनुपात में हो अब देख लो इसका मतलब भी समझे लो आप लोग उसके बाद फिरम आगे बात करते हैं ध्यान देना बहुत ही प्यार से समझे कोई भी जाएगा नहीं कलास को पूरा इंड़ तक देखना बीच में इसकी पर नहीं करना अगर आप कच्छा दस में पढ़ रहें तो पीबियार स्टडी चैनल नंबर 3 पर यानि पीबियार स्टडी 3.0 चैनल पर ये कलास हर दिन सु देखिए बच्चा दूसरी कंडिशन कहती है कि उनकी संगत बुजाएं इक ही अनुपात में होंगी अर्थाथ समान उपाति होंगी देखो ये कब होगा मतलब समझे जब एस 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 सिमिलेटी रूड लगेगा जैसे मैंने आपको कर्रिस्पॉंडिंग यानि संगत पढ़ क्या हो जाएगा ये पी क्यू आर देखो अब मतलब समझो आप लोग बहुत ही अच्छे से समझिए अब अगर हम बात करें एबी तो भाई एबी की जो कर्रस्पॉंडिंग साइड होगी वो क्या होगी इसमें कभी स्टार्टिंग का दो लेटर लेलो पी क्यू यानि अगर आयए बी की बात करें तो तीन और पीक्यू की बात करें तो क्या वच्चा ती क्यू कि ये पी क्यूं अब मतलब आगे समझते जाओं और अगला हर एक साइड को आप देखो इक्वल होंगी मतलब वह समानुपाती होगी समानुपाती का मतलब भी समझना बताऊंगा त्याज से देखे यहां पर जो समानुपाती का मतलब हो जो समझना जैसे अगर दूसरी लाइन में देखों bic बी सी इसमें के दोनों बाद वर लेटर इसमें कभी दोनों ले लो QR तो बच्चा बी सी का अगर देखो तो 3.5 है और QR देखो 7 है तो यह 3.5 यह क्या है 7 है अब मतलब समझते जाओ अभी आप आज से ठीक है अब देखो आगे आगे देखते जो पूरा पूरा देखते पर आगे बात करें अगर देखो अब कर अब कि अब हो गया अब एसी एसी दस है और अगर इसका कर्रिस्पोंडिंग देखो तो पी आर पी आर कहां यह 5 रफ तो यह क्या है दस है यह क्या है 5 ठीक है आप देखो यहाँ पर आप समझते चलो और आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी कि ये कैसे है देखिए यहाँ पर समनुपादी का ये मतलब है कि ये जो fraction बना दोनों का बुजा मला करके एक तो तीन तो इसमें का था और छे इसमें का था इसमें का था ये आपस मे किसी एक यही गिंती से दोनों कटने चाहिए completely divided होने चाहिए यही मतलब है तो अगर इनको देखो तीन से दोनों कटेंगे तीन एकम तीन तीन दोना छे अगर इधर बात करें यहां से नीचे यह करेंगे तो क्या हो जागा सतर हो जाएगा दसामनों बटाएंगे सतर हो कि इनको अगर देखो तो टेन अपान फाइब यह एक ही नंबर से दोनों कमपलेटली डिवाइड हो रहे थे मतलब फाइब से फाइब ही कर रहा था इसमें सेबन और यह दोनों इस दूसरे फिवाइड हुए जो कि क्या आयवन अपांट हुआ यह भी डिवाइड हुआ एक ही नंबर से 3 से दोनों हुआ इसी को यहां पर क्या बोलेंगे समानुपाथी परकार से ठीक है आप समझ गए ना हाँ एक बात यहां पर और समझ लो अगर आप लोगों के मन में हो कि समानुपाथी कब नहीं ह दोनों वह था यह ऊ-किकता है यह था किसे अधिर गेंए निला से नमबर भी तोड़ уб matin व कोगा क्या1 तो अभी है तो अब आप है कैसे बिनता एक मानता आथा है यह किसे बनता आई नहीं सिमिलर टू ट्रेंगल पी क्यू आर रिजन लिखते होगे रिजन एस एस त्रिपल एस मतलब भुजा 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 यह समुरूपता का जो नियम हो जाएगा ठीक है समझ में आइने बाते अगर आपके मन में कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके निसंग कोछ हमसे पूछ सकते हैं जल्दी से कमेंट करें फटा-फट मैं आपको बताऊंगा जल्दी करो समुरूप तिर्भुज के लिए क्या क्या कांडिशन होनी चाहिए वह मैंने आपको बताया है जैसे एक एक जामपल दिखाऊं तो यह समुरूप आकरती का उधारण है समुरूप का मतलब सिमेट्री जैसे देखो यह डिबबी यह डिबबी दोनों एक ही बनावट का है समुरूप का मतलब कोई भी तिर्भुज या कोई भी आकरती वह एक समान रूप की होनी चाहिए जैसे अगर बात करें इंसानों की तो हम सभी इंसान समुरूप होते हैं क्योंकि हम सभी इंसानों में अगर हम मेल की बात करें वायज की हम आदमियों की तो उनके छोटे छोटे आप मतलब बिक परकार से बाल होते हैं नाक होता है आँख कानमू सभी होता है ना तो हम सब इंसान इंसान क्या है समरूप है लेकिन अगर किसी इंसान की तुलना मान लोग गाय से कर दो या मान लोग बकरी से कर दो तो क्या हम लोग समरूप होंगे नहीं न क्योंकि गाय है या बकरी है उसका दाथ उसका मूँ उसका नाक मतलब सींग हो गया भी होती ना जान है ठीक है कि बताइए कि अकरती 6.34 में दिये गए तिर्भुजों के अकरती 6.34 का मतलब इसमें बहुत सारे तिर्भुज दिये गए हैं उसमें का फाइस्ट पार्ट मैंने लिखा है कुश्चन पहले सुन लो जो बच्चे नहीं लिखे हैं जिनके पास किताब नहीं लिख ले बताइए कि अकरती 6.34 में दिये गए तिर्भुजों के युग्मों में से कौन कौन से युग्मों समरूप हैं एक बार फिर तर सुन लिजिए कि बताइए कि अकरती 6.34 में दिये गए तिर्भुजों के युग्मों में से कौन कौन से युग्मों समरूप हैं उस समरूप कि कौसार्टी को लिखिए जिसका परियोग आपने उत्तर देने में किया है तथा साथ ही समरूप सिर्भुजों को संकेतिक रूप में व्यक्त कीजिए मतलब इसमें जो सारे ट्राइंगल दिए गए हैं धेर सारे जोड़े दिए गए हैं उनमें कौन-कौन से समरूप है वो स सबी एंगल इक्वल हूं हां मतलब फीगर जो है आकरती चोटी बड़ी हो सकती है आकार चोटा बड़ा हो सकता है लेकिन उनके एंगल बराबर होने चाहिए और यह फिरकर एंगल बराबर नहों तो उनकी भुजाय निसाइड इक्वल होनी चाहिए तब ही समरूप होंगे है जैसे एक परकार सीए समझालोगा माल यह टरेंगल है यह ओर और स्थार खरकल है तो यह कभी सम रूप नहीं क्योंकि आásर बनावत हीन बनावत जाए अगर मैं बात करूं एक ओर छोटा फर त्रेंगल बना दूँ तो यह इसके सम रूप है जोनों क्योंकि मतलब उनका आकृति जो है एक जैसे ही होनी चाहिए ठीक है से एक जैसा होना चाहिए तो यह क्या समरूप है समझ गए ना अब देखो कुश्चन पर जलते हैं बच्चा यहां पर कुश्चन देखो अगर हम बात करें एंगल ए तो आप देखो एंगल ए दूफरे ट्रेंगल में देखें इसका अगर करस्पॉंडिंग तो एंगल पी के बराबर है एंगल भी एंगल क्यों के बराबर है यह चीज लिखने को बोला था इंगल इनगल आर यह एक बराबर है इसलिए आप नीचे यह लिखोगे क्या लिखोगे द्यान से देखों एंगल वी6 क्या इंगल ए पीका यह इंगाइंस टु किसके शोड़ा आवर नहीं सिमिलर किसके इधर वाला जैसे ले आज क्यों को ए बीज सी न वसी इधर कभी निखना ठीक है यह पी क्यों आर कर बस हो गया यह धोनों समरोप है कि में कॉनखन इस नीचे लिख सकते हो यह क्यों लिख सकते हैं यह यह मतलब कौन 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 समरूपता नियम से यह क्या है समरूप है क्योंकि इनके सभी एंगल क्या है समझ में आए ना चलो अब दूसरे कुश्चन पर चलते हैं बच्चा इसका सिकेंड पार्ट है उसका फिगर मैं आपके सामने ऐसे दिखा रहा हूं जल्दी से आप इनको नोट अंगल नहीं दिया गया है अगर आप पहले में देखिए तो फाइस्ट में जो साइड दी गई है वह लुटो सेंटिमीटर है और अगर हम बीसी की बात करें तो यह टू पॉइंट फाइफ है वहीं अगर हम एसी की बात करें तो बच्चा यह तीन दिया गया है इस तरह से इसमें चे दिया गया है यह चार दिया गया है यह पांच दिया गया है कोई भी दो तिरभूज समरूप हो सकते हैं सिमलर हो सकते हैं यह उनकी जो corresponding side है वो समानुपाती हो समानुपात में हो या फिर एंगल इक्वल हो तो इसमें साइड है हमेरे पास एंगल है नहीं तो हम साइड की compare करेंगे AB AB देखो ये समानुपात का मतलब यह है बच्चा कि जैसे अगर सभी साइड का compare करें जैसे आपको करके दिखाऊंगा तो समझ में आएगा AB अपन इसमें का AB लिया इसमें का corresponding side आप दो ले सकते हो कौन-कौन जो दो से यह तीनों है न फाइब फॉर शिक्स दो से कंपलेटली डिवाइड हो जाए तो देखो दो से तो छे भी कट जाएगा हाँ अगर हम मानलो एक मिनट के लिए सब पोच करो कि हम चलो AB और यह पी क्यू ले लेते हैं तो बच्चा यह इतना हो जाएगा इस तरह से आपका दो बटा यह चे आएगा भाई देखो पीगी कमान छे पी क्यू का तो एक बटा तीन आएगा यह तो हो गया अब बीची के लिए हम क्या लेंगे बीची के लिए हमें बच्चा 2.5 तो लिया है ठीक है लेकिन अगर हम 2.5 देखें किससे कटेगा कि मतलब 2.5 जो है इस से इस से किसी से पूरा-पूरा कटना चाहिए उसी खुलेंगे ठीक है उसका संगत वह होता है मतलब ऑग दूफर नहीं लेना ठीक है जैसे इसमें देखो 2 से अच्छे भी कट रहा था चार भी कट रहा था मैं अच्छे ले लिए ठीक है लिखिन अब 2.5 के कर्रस्पॉंडिंग आप वही साइड लोगे जियो पूरा-पूरा कट जाए तो 2.5 से नहीं कटेगा यह मतलब कोई भी नहीं कटेगा इसका मतलब कौन कटेगा यह कटेगा 2.5 से देखो बच्छे यह कटेगा पहले हैं समझो भी सही नहीं हो रहा भी लिखना मत यह बीसी अपान प्यार तो यह आपका 2.5 अपान यह 5 हो जाएगा इसको आप जीरो हटा होगे बाबू तो यह पचास आएगा मतलब एक बटा दो आएगा आप देख रहे हो यह बना पान यह 2 को हम 6 के साथ भी सेट कर सकते हैं 4 के साथ भी कर सकते हैं हमने 6 के साथ देख लिया बराबर नहीं आरा सेटलमेंट नहीं हो रहा है तो हम क्या करेंगे AB इसको हम 4 के साथ सेट करेंगे QR अब देखो बच्चा AB का मन 2 है बाबू QR का 4 है इस तरह से एक बटा 2 हो गया इस त पॉइंट फाइफ प्यार है फाइफ फाइनल में गटा दो आएगा अभी मैं हल करके दिखा दिया था देखो यह दोनों जो इनकी अनुपात है भूजाओं में वह बराबर आए ना दोनों अभी तीसरा देख लो जो बचाए के एसी का हम जोड़ी लगाएंगे पीक्यू के साथ में तो बच्चा एसी तीन है पीक्यू छे है मतलब एक अबटा दो आया यहां पर आप देखो तो तीनों साइड के जो अनुपात है वो बराबर है है ना बराबर तो आप नीचे कह सकते हो क्या कह सकते हो नीचे लिखो आप इसलिए सो ट्रेंगल कौन-कौन से ध्यान देना किस-किस ट्रेंगल की बात हो रही बच्चा आप देखो इसमें A B C न आप कह सकते हो इसलिए ट्रेंगल A B C कांगुरेंस टू दो किसमें P QR मत लिखना फीधा-फीधा गरबढ हो जाएगा सबसे पहले आपने कौन सा लिया गेना यहान सबने आपकी स्टर्टिंग कांसा हुई थी इसमें इसंस्टारिंग एसे हुई थी ए भी पाइले लिया था मैं इसने यह लेकिन इसकी स्टर्टिंग कहां से हुइथी क्यू-a अर फिन यह कुए न टो यह कंगरोशना कीवार्पी्के ठीक है य बात याEM रखना QRPK गड़बडवाना नहीं देखो कैसे हमने अगर इसमें आलग लग करें तो A B A B का हमने QR के साथ जोड़ी लगाया था हाँ ठीक है उसके बाद हमने B C का P R के साथ लगाया था PRRP देखो अब यह B C लाइश्ट से दो इसमें भी लाइश्ट से दो बन रहे ना A C का P Q के साथ लगाया था A C मतलब पहले वाला और लाइश्ट वाला पी क्यू मतलब देखो यह बन रहे ना P Q मतलब बैठ रहा ना सब एक में जैसे इसमें वैसे इसमें भी होना चाहिए तो यह सर्बांग क्या हो गया समरूप हो गया ब्रेकर लिख देना भाई S S S ठीक है मतलब साइड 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 समरूप ता नियम से यह दोनों क्या है सभी भाईया समरूप है तो इस तरह से आपने इसको भी कर लिया इकन कोश्चन लेकर मैं आया हूँ बहुत ही प्यार से देखिए यहां पर फिकर बना है यहा करना क्या है और अगर हम इतना समझ लिए तो हम बहुत आसानी से सवाल हल कर सकते हैं सवाल हमारा कह रहा है कि इसमें हमें दो एंगल दिये गए हैं और हमें तीन एंगल फाइंड करने हैं कुछ बेसिक कंसेप्ट हमें पहले इसके जैनकारी होनी चाहिए वो मैं बता रहा उसके बाद फिर मैं सवाल पे चलूँगा जिससे कि आपको कोई परकार की समस्या ना हो हम सभी पढ़े हैं आपको पता भी होगा कि अगर कोई लाइन सीधी सीधी है आप इसको जानते हो ना तो बच्चा इस पे अगर हम एंगल की बात करें तो इस पे हमेशा एक्सो अस्य कोण बनता है ठीक है यह आप सभी जानते हो और अगर हम बात करें इसमें की कोई लाइन ऐसे सीधी सीधी है यह तो ठीक है और इसमें कोई एक ऐसे क्रास एंगल भी बन जाए तो आपके क्या विचार होंगे अगर हम अब ध्यान दीजिए मानलो कि मैंने इसका नामकरण कर दिया A B C D ठीक है अब ध्यान देना अगर हम ऐसे बात करें यह इतना पूरा जहां हमारा यह पहन जा रहा है तो यह पूरा 180 का कोण है 180 का है ना लेकिन अगर इसमें से इतना निकल जाएगा जो इधर फाइड में जा रहा है तो क्या होगा पर उसमें से कम हो जाएका ना कम हो जाएका ना यानि हमारा जो टोटल अगर यहां उपर वाले में बात करें मानलो पी यहां पर क्यूं मानलो चलो यहां पर आर ठीक है अगर हम इस लाइन की बात करें इसकी तो यह क्या है एक परकार से इसको आप मान सकते हो है एंगल PQR बराबर 180 है क्या है एंगल PQR 180 है PQR मतलब सीधा फीधा ठीक है अब यहाँ पर एक बात समझने की कोशिस करो बच्चा अगर B, C, D लोगे तो 180 है एंगल B, C, D क्या है यह 180 आप लिख सकते हो लिख सकते हो न बोलो है कि नवे सीधा फीधाला ने 180 है लेकिन यहाँ पर अगर हम 180 की बात करेंगे जैसे कंडिशन है यह एक लाइन खीचने के बाद तो आप क्या करोगी क्या करोगी पता है आपको देखो ध्यान समझो पूरा तो 180 है यह इतना बीच में इसमें आ जा रहा है यानि हम इसको ऐसे कह सकते हैं क्या कह सकते हैं कि भाई यह B और C और A चाहिए ऐसे ले लो A, C, B और प्लस यह इधर वाला जो बच रहा है इधर वाला A, C, D दोनों को जोड़ेंगे तो 180 होगा बता होगा कि नहीं यह वने 180 यहां लिखा तोड़ा अच्छा नहीं लग रहा है लेकिन यह मैं समझाने के लिखा हूँ कि यह पूरा 180 है ठीक है और लेकिन हाँ अगर सिर्फ इतने की बात करोगे सिर्फ इतने की सिर्फ इतने की तो वो कितना होगा 180 से इधर वाला गटा आने के बाद हो आएगा देखो बहुत ही इंपॉर्टन है यह पहले इससे समझ लो फिर कुश्चन करेंगे हम बहुत ही प्यार से समझ लो इसको ठीक है ना बच्चा उधर वाला जो एंगल है ACD एंगल ACD बराबर 180 हम लिख सकते हैं कैसे क्योंकि मैंने दोनों जोड दिया हाँ अगर मैं आप से बोलू कि बच्चा यह स्सेंस है यह स्सेंस है तो हमें यह बताओ कितना होगा तो आप कहोगे सिंपल सा है भाईया यह X का 80 रख दो यह उधर जाएगा घड़ जाएगा तो आपको होगे 110 का है यह अगर यह 100 का है यह 80 का है तो टोटल 100 C हो गया यह चीज़ें आपको समझ में आनी चाहिए ठीक है कैसे इनको बांटा जाता चुकि अभी इधर साइड में कुछ ऐसे ही होने माला है यह बात आप ध्यान पूर्बक देखना बिल्कुल भी टैंसा ने लेना लेकिन कलास को इसकिप नहीं करना बच्चा पूरा देखना तभी समझ में आएगी बात है ठीक है तो टाइम जो भी लग जाए मतलब आपको समझ में नहीं आएगी चीजे देखिए समझ यह जैसे आपने पढ़ा होगा सुना होगा अल्टरनेट एंगल पढ़ा है कि नहीं एक आंतर कोड़ जैसे अगर कोई मालो यह लाइने है समांतर है अगर इस पर से कोई एक तरियक रेखा ऐसा जाती है तो यह जो एंगल बनते हैं यह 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 एंगल ए यह बी यह मालो सी और यह मालो डी यह एक आंतर कोड़ होते है जिसमें अंदर जितने भी लाइन के हैं जैसे देखो यह लाइन है ना बच्चा लाइन के ऊपर और इफ लाइन के नीचे जितने होते हैं वो इंटिरियर एंगल होते हैं अंता है और जितने इसके ऊपर होते हैं जैसे मालो यह पी है यह क्यू है यह मालो र है और यह यह स है तो जो पी क्यू आ रहे ऐसा है यह क्या है वी कोण है exterior alternate angle है ठीख है आप समझना यह हमेशा बराबर होता है एक दूसरे के जैसे अगर हम बात करें एक एंगल ए और एंगल बी अपस्में बराबर होगा आप लिख सकते हो है एंगल एकवल इंगल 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 बी इसमाल में ठीक है एंगल C इक्वल एंगल D ये बात याद रखना ठीक है मतलब तिर्यक रेखा के दूसरी साइड और उसके सम्मुक भूजा के सामने मतलब A के B और C के D बराबर होगा ठीक है अब यही चीज अभी इधर साइड यूज होगा इसलिए मैं इसको बता दे रहा हूं थोड़ा सा का समझ गेना इसको लिख लो जल्दी से वीडियो रोग के आगे बढ़ते हैं चलिए अब समझना आगे क्या कहता है क्वेश्चन अब हम में क्वेश्चन पर चलते हैं मुख्या सवाल पर ध्यान पूर्बग देखना बड़ा ही प्यार से देखना था भू ठीक है देखना मग दी सी मतलब ये तर्बू छुटका वाला ओ बी ए के सम रूप है ओबी ए यह जो नीचे वाला चोटा ट्रेंगल है ये दोनों क्या ह् सम रूप है सम रूप का मतलब मैंने आपको बताया था जिनके रूप एक समान हो ये क्या है ये तो सरबांग सम है बढ़िकि ये बराबर आप देखो बच्चा यहां पर एक बात ध्यान दो, जो दिया है पहले उसको आप लिख लोगे, यहां पर लिखो दिया है, पहले लिखो हल, हल लिखने के बाद लिखो दिया है, जो दिया है मैंने उसको लिख लिख लिया, अब ज्यादा टाइम नहीं लगने माला है, देखो simple सा है इसमें बच्चा आपका दो एंगल दिया था सी डी ओ और पी ओसी दिया था था ठीक है अब देखो अगर आप प्यार से देखो एक बाध्यान से तो यह जो रेखा सीधी सीधी है जिसका नाम क्या है यहां पर बहुत ही अराम से देखो प्यार पर चाहिए रेखा ले लो दिये गए चितर से चाहिए तो आज लिख लो दिये गए चितर से या अकरदी से ठीक है यहां पर लिखो डी ओ भी एक रेखा है लिखो ठीक है से लिखो चुकी डी ओ बी एक रेखा है ठीक है अगर यह एक रेखा है तो अभी अभी मैंने आपको दिखाया था कि जो इस पर देखो तो इस पर कितने एंगल बने हैं इधर साइड ले लो तो एक तो इधर यह बन जाएगा अगर मैं इसको इहां से निकाल दूँ तो आपको क्लियर होगा अब मैं साइड में निकाल के बना के दिखाता हूं एक मिनट रुख जा थोड़ा सा प्रहते हैं देखो अगर इनको बाहर निकाल वह तो कुछ इस तरह से बनेंगे इंको धे हनक दो इहां निकाल दिया हां यहां से मैंने निकाल दिया सिदा फिद्हाइक जारा न ऑच्छा तो आप कहाँ सकते हो की डी ओ फीक है अर पलस सी ओ बरबर एक सो सीयन्स भोलो है न सही तो यहां पर आप के लिख सकते हो यहां पर आप लिख सकते हो एंगल डी ओ सी धान एंगल सी ओ बी इकवल एक सो सी अथी ठीक है इतने CLeат इतने में किसी को कोई लफडा नहीं न वच्चा अब इसको मिटा दे रहा हूँ है इसका काम हो गया खतम अब देखो यहाँ पे ध्यान दो आप DOC DOC अगर हम यहाँ पर देखें तो हमें कुछ दिया है क्या दिया है आप इसमें देखो तो एक एंगल आपको दिया ना बच्चा कौन सा दिया है अरे यार, O वाला दिया न, बाभू DOC में तो 125 दिया है की नहीं, पहले ये बताओ दिया ना इसमें कुछ एक तो दिया है न देखो कौन सा दिया है अरे बाइं, D, O और C इसमें तो O नहीं दिया है लेकिन हमने जो दूफर लिखा था C, O, B इसमें देखो O दिया है तो यहां पर हम लिख सकते हैं एंगल D O C धन इसका मान 125 रख सकते हैं एक्वाल एक्सोची अंस तो बच्चा यहां से जब निकालोगे यह 180 है इसको प्यार से लिखना सुन्दर सा यहां से जब निकालोगे तो एंगल D O C बराबर 180 माइनस 125 बराबर 5 बनाएगा तिक है यह कितना एक 55 आगे देखो अच्छे से हमारा कौन से एंगल आया ओ यानि यह जो मैंने डाललाल किया देखो यह 25 आगया ध्यान से देखो यह कितना आगा 55 यह 55 आगया ध्यान देना चोटा फली का ठीक है आप कोई दिक्कत नहीं ना अब अगर आप एक बात ध्यान आप अब चलो लिखो जल्दी से आगि आप लोग इतना लिख लो इसक्रीन साट ले लो फिर मैं आगी लिख्वाता हूं बहुत जल्दी करो भई देखो एक अंगल आ गया हो गया जल्दी करो अब हमें ज्यादा देर नहीं लगानी इसलिए हम बहुत जल्दी करेंगे देखो आप देहान दो बच्चा यह ट्रेंगल डी ओ सी इस तिर्भुज में आकर देखो तो दो कॉंट दिये हमें एक निकालना है हम क्या कि यह तीनों को जोड़के एक सोसी कर दिये चुकि तिर्भ दिया था एंगल कमान अभी हमने 55 निकाला पच्पन निकाला है एंगल सी कमान हमें निकालना यहां से निकाल लिया ठीक है इसमें कोई बड़ी बात नहीं है अब बच्चा अगर यहां पर आप यह लाइन देखो यह जो आई है सीदा-सीदा सीओ ओ ए वाली यह लाइन तो ग्र हमंग एंगल सी कमान यह पछ पंध最 चल गया तो एंगल एक अंत्र कॉंड MARK अब contenido बताया था तो एक अंत्र कॉंड आपस में बर्ाबर बिटैं इसलिए अंगल भी क्या होगा वराबर होगा आप है पहल इखो चलो फटा पटागे लिख डो लिखो लिखर लिखर अलिकल चूव कि चीज लिखर में यहीत ग्याद करना सहे थे एंगल भी göst canada up in Nice Kalia यहां पली हो चूब आंगल सी निकल ए यह बराबर है क्यों बराबर है रेकट में लिखो एक अंतर कोण ठीक है एक अंतर कोण या फिर अंता एक अंतर कोण ठीक है दोनों लिख सकते हो चलो यह अंता एक अंतर कोण है तो आप यहां लिख सकते हो इसलिए इंगल C बरावर इंगल A बरावर 55 ठीक है कितने हो जाएंगे पच्पनांस पस हो गया बही इंगल C कमान पच्पन दिया था एक कमान भी उतना हो जाएगा तो यह आपका कुश्चन खतम हो गया अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आपनी संग कुछ कमेंट करके हमसे से इस्थित है कि कौण P कौण RTS है ठीक है और दर्साने को कह रहा है दिखाने को कह रहा है कि दिखाओ की तिरभूज RPQ यह सिमलर है समरूप है RTS के ठीक है RPQ RPQ मतलब यह जो पूरा बड़ा वाला तिरभूज है यह RTS के समरूप है दिखाना है RTS मतलब यह दोनों तिरभूज को हमें समरूप दिखाना है तो चलो सिम्पल सहा लिख लेते हैं कोई बहुत बड़ी बात नहीं है चलो लिखो जो जो चीजें दी गई है उनको लिख लो आगे चलो जल्दी लिखो तिरभूज देखी मैं चीजें बोल दे रहा हूँ उसके बाद लिख के दिखा दूँगा ठीक है जल्दी लिखो तिरभूज PQR में भुजाओ PR और QR पर क्रमसा बिंदू या सर्टी इस्थित है इसलिए एंगल P बराबर एंगल RTS यह दिया गया है देख लो देखी ये चीजें दी गयी थी बहुत ही सिंपल था मैंने जो गोला और उसको आपको दिखा भी दिया चुकि शाद़ा टाइम नहीं इसलिए मैं आपके सामने नहीं लिखा ठीक है मतलब ये चीशें हमें दी गई अब अब दोनों ट्रेंगल लोगे R P Q and RST अब यहाँ आप लिखो तिर्भूझ R P Q और तिर्भूझ R S T में लेको बहुत सिंपल है बच्चा इसमें एंगल P एंगल R T S के बराबर दिया है दिया है न तो लिखो एंगल P इक्वल एंगल R T S ब्रेकट में लिखो इभन ये दिया है ठीक है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है और इसमें एक चीज़ और दिया है एंगल आर बराबर एंगल आर ये क्यों भीया, ये कॉमन है क्या है बाभू ये, कॉमन है, क्यों? जब हम एंगल आर पी क्यों लेते हैं मतलब पूरा बड़ा वाला तिरभूज लेते हैं तब भी हम एंगल R का यूज करते हैं जब हम एंगल R, S, T बोलते हैं तब भी हम क्या करते हैं इसका R का यूज करते हैं दोनों में common है ठीक है और अगर दो कोड़ ये common इस तरह से हो गए तो भाई simple सी बात है ऐसे मानलो अगर ये कोड़ और ये कोड़ बराबर है और इसमें भी अगर वही हाल हो जाए ये कोड़ ये कोड़ बराबर हो मानलो कि ये कोड़ पचास अंस का है और ये चालिस अंस का है तो 50-40 कितना हो गया, 90 हो गया, दूसरा भी 90 का बचेगा, है न, वही हाल यहां भी होगी, अगर यह, मालो 50 का हो गया, 40 का होगी, दूसरा क्या बचेगा, भी उतने का यह बचेगा, मतलब अगर कोई दो तिर्भुच है, दून के दो कोणा कर बराबर हो गया, तो के ठीक है हो गया नीचे लिख दो प्रूब्ड आता हां सिद्ध हुआ हैना कितना आसान बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था